तो कैसे हो मेरी यारो? यारो आज मैं सरवाइव करने जा रहा हूँ 700 Days In palworld। इससे पहले वाले 600 डेज के अंदर आप लोगों ने देखे थे, मैं जेट ड्रैगन को पकड़ने के लिए गया था और जेट ड्रैगन को पकड़ के लेकर आया था। फिर मैं फर्स्ट इंडियन नॉट को बनाया, फर्स्ट इंडियन को ब्रीडिंग करवा के उसके साथ मैं मेरे खुद के लिए कुछ हार्ड गोल रखा था, जैसे कि मैप के अंदर पांच टावर की बॉस को मारने का गोल। उन गोल में से तो तीन टावर के बॉस को मैं बहुत ही मेहनत करके मार दिया था, लेकिन लास्ट में जो दो टावर था उन दो टावर की बॉस बहुत ताकतवर, बहुत हेल्थ वाला था, तो उन लोगों को मैं मारने के लिए गया था और उन लोगों को मारने के लिए जाने के बाद मैं उन लोगों से मार खा के मर गया था और मरने के बाद मैं वीडियो को उस जगह पे एंड कर दिया। फिर उसके बाद से मैं शुरू कर रहा हूँ 700 day survive in palworld game और उसके साथ ये 700 डे को कुछ हार्ड कुछ डिफिकल्ट बनाने के लिए मैं मेरे खुद के लिए कुछ हार्ड गोल रख दिया। मुझे लगता है जितने भी गोल रखा हूँ उनमें से सबसे हार्ड गोल होने वाला है ये 700 डेज का, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो के अंदर मैं जो दो टावर का बॉस को नहीं मार पाया था उन दो टावर का बॉस को आज इस वीडियो के अंदर उन लोगों को मारूंगा। उन लोगों को मारने के साथ साथ Palworld के अंदर मुझे लगता है सबसे किंग, सबसे तगड़ा, सबसे पावरफुल जो पोकेमोन है वो है पैलेडियंस और निक्रोमॉस। और इस वीडियो के अंदर इन दोनों भाई को पकड़ने का गोल भी रखा मैं। तो इन दोनों भाई के साथ फाइट करने का टाइम मेरे साथ क्या तकलीफ हुआ था, मेरे साथ कैसा फाइट हुआ था, मैं क्या इन लोगों से फाइट कर पाया था या इन लोगों से फाइट करने के टाइम मुझे मर जाना पड़ा था, आपको ये जानने के लिए वीडियो एंड तक देखना होगा। तो चलो आप लोगों को तो पता चल चुका है मैं कितना ज्यादा हार्ड गोल ले चुका हूँ और आप लोगों का रिसेंटली वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा कमेंट आ रहा था कि मैं आप लोगों को कुछ हार्ड कुछ नेक्स्ट लेवल वाला गोल दे दूं। तो चलो मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर जो गोल देने वाला हूँ सच्ची में ये गोल कुछ ज्यादा ही हार्ड गोल होने वाला है और मुझे पता है आप लोग हार्ड गोल कंप्लीट करना बहुत ज्यादा पसंद करते हो। तो चलो मैं भी देख लेता हूँ मेरा भाई लोग कैसे हार्ड गोल कंप्लीट कर सकता है। तो इस वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए गोल है वन के लाइक और 500 सब्सक्राइबर का गोल मैं आप लोगों को देता हूँ। आप लोग जल्दी से इस गोल को कंप्लीट कर देना लाइक और सब्सक्राइब करके। तो Part 6 में मैं उन टावर के बॉस के साथ फाइट करने के बाद हार गया था और हारने के बाद मैं वीडियो को खत्म कर दिया था। तो उसके बाद से क्या होता है चलिए हम साथ में देखते हैं। फिर सीधा मैं घर से आ गया आयुष भाइयों की तरफ, थोड़ा सा इधर थोड़ा सा नया जगह को घूम के देखने के लिए। इधर का जगह मैं अभी तक अच्छे से देखा नहीं था इसलिए मैं थोड़ा सा इस जगह को घूम के देख रहा था। तो इधर मैं जब आया तब मुझे इधर कुछ नया अलग पोकेमोन तो देखने का नहीं मिला, बट यहाँ का जो नजारा था बहुत मस्त था। सिर्फ पहाड़ और बर्फ देखने के लिए मिल रहा था, बहुत सही जगह था। तो मैं देखते देखते थोड़ा सा सामने की तरफ गया और सामने की तरफ जाने के बाद ही मुझे यहाँ पर एक केव देखने के लिए मिल गया जो एक आइस टाइप का केव है। तो इस केव के अंदर मैं घुसने के लिए नीचे की तरफ आना स्टार्ट किया मेरे शैडो बीक के पीठ पे चढ़ के। तो इस केव के अंदर जाने पे मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था क्योंकि यहाँ पर तो सारे के सारे आइस टाइप का पोकेमोन रहेगा और मैं कोई फायर टाइप का पोकेमोन साथ में लेकर नहीं आया था। तो फिर भी मैं चला गया क्योंकि अपन के पास है ना जेट ड्रैगन। तो आप लोगों ने जेट ड्रैगन का फाइट नहीं देखा तो देखो केव के अंदर। तो मैं जब केव के अंदर गया तो मुझे केव के अंदर एक आइस और ग्राउंड टाइप का पोकेमोन देखने के लिए मिला जिसका नाम था ग्रीपोसेस। ये एक कछुआ टाइप का पोकेमोन था और इसके जैसा ही सेम टू सेम पोकेमोन मुझे लावा बायो के अंदर देखने के लिए मिला था।
तो
इसको पकड़ने के लिए, इसको मारने के लिए मैं मेरा शैडोबिक को भेजा और इसके ऊपर शॉटगन का दो गोली भी मार दिया। और गोली मारने के साथ साथ शैडोबिक इसका शैडोबिक का खुद सबसे खतरनाक जो अटैक था वो अटैक किया और इसको पूरा ही क्लियर कर दिया, पूरा ही मार दिया। मैं इसको पूरा मारना नहीं चाहता, मैं थोड़ा सा डैमेज करना चाहता जिससे मैं इसको कैप्चर बॉल से कैप्चर कर पाऊँ, लेकिन इसको तो पूरा ही क्लियर कर दिया।
था
और उसके साथ साथ पीछे साइड पे कोई सिंडिकेट वाले था, उसके ऊपर भी शैडोबिक का कुछ अटैक जाकर लगा और वो जो सिंडिकेट वाले था वो भी थोड़ा सा गुस्सा हो गया था। मैं तो भाई इन लोगों से पंगा नहीं लिया क्योंकि ये लोग बहुत सारे था और उन लोगों का बंदूक का गोली मेरे ऊपर लगता तो मेरा तो हालत ही खराब हो जाता। तो इन लोगों को इग्नोर मारने के बाद थोड़ा सा केव के अंदर और भी आया तो मुझे यहाँ पर सामने की तरफ थोड़ा सा कुत्ता और घोड़ा जैसा एक पोकेमोन देखने के लिए मिला, जिसका मुंह थोड़ा सा स्केलेटन जैसा था। तो और क्या, इसके साथ भी फाइट करने के लिए मैं मेरा शैडोबिक को भेज दिया जिससे शैडोबिक उसको मार सके। मैं थोड़ा सा मारने के लिए भेजा था शैडोबिक को, बट इसके अंदर तो कुछ जबरदस्त पावर है, कुछ अच्छा खासा ही पावर है। शैडोबिक ने उसको एक ही अटैक पे मार दिया और मैं तुरंत शैडोबिक को मेरे जेब पे ले भी लिया था, लेकिन उससे पहले शैडोबिक उसको एक ही शॉट पे मार दिया था। मुझे लग रहा है अब शैडोबिक को छोड़ के और किसी को भेजना पड़ेगा क्योंकि शैडोबिक के अंदर कुछ अच्छा खासा पावर आ चुका है। शैडोबिक सबको एक ही शॉट पे मार रहा है। तो फिर मैं थोड़ा सा केव के अंदर और भी जाना स्टार्ट किया क्योंकि इस केव का जो बॉस है उस बॉस को साथ भी तो फाइट करना पड़ेगा ना।
तो
तो इस सामने की तरफ आने के बाद मुझे यहाँ पर एक क्रेट मिला। हाँ, इस क्रेट को मैंने अनलॉक किया। अनलॉक करने के बाद मैं शैडोबिक को बाहर किया और इसको पीठ पे चढ़ने के बाद थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया क्योंकि शैडोबिक को पीठ पे चढ़ के जाऊंगा तो बहुत ही जल्द बहुत फास्ट में जा सकता हूँ, इसलिए शैडोबिक के पीठ पे चढ़ के मैं थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। तो यहाँ पर आने के बाद मैं देखा रास्ता खत्म हो चुका है। तो फिर से मैं पीछे की तरफ जाना स्टार्ट किया, बाहर आना स्टार्ट किया क्योंकि मुझे यहाँ पर केव के अंदर किसी जगह पे रास्ता ठीक से मुझे मिलता नहीं है।
है।
मैं बहुत ढूंढने के बाद ये केव का बॉस मुझे मिलता है क्योंकि इस केव के अंदर मुझे रास्ता ठीक से पता ही नहीं चलता किधर है रास्ता।
है।
तो ये सामने की तरफ था रास्ता एक, मैं तो मैं इस रास्ते से बाहर जाना स्टार्ट किया। शैडोबिक के पीठ से नीचे आने के बाद थोड़ा सा इस अंदर गया तो और भी थोड़ा सा केव के अंदर जाने के बाद इस जगह पे जब मैं आया तब मुझे यहाँ पर और भी बहुत सारे वो स्केलेटन जैसा पोकेमोन देखने को मिला और इस बार बहुत सारे था इस जगह। तो मैं शैडोबिक के पीठ से नीचे आने के बाद इन लोगों से फाइट स्टार्ट कर दिया क्योंकि यहाँ पर तो बहुत सारे हैं, अब एक ना एक पोकेमोन तो मुझे मिल ही जाएगा।
पे
और मेरा शैडोबिक उसका सबसे ताकतवर जो अटैक था वो स्टार्ट कर दिया इन लोगों के ऊपर और दोनों का दोनों पोकेमोन ही मर गया था और एक ही जिंदा था। उसके ऊपर मैं एक कैप्चर बॉल फेंका, हाइपर स्पीयर फेंका था उसके ऊपर और एक ही कैप्चर बॉल के अंदर अच्छा खासा रेट दिखा रहा था 27 का। तो मैं सोचा मेरा किस्मत कितना अच्छा है, एक ही कैप्चर बॉल के अंदर आ जाएगा, बट ये एक ही कैप्चर बॉल के अंदर आया नहीं। मैं तो सोच ही लिया था मेरा किस्मत मेरा अच्छा खासा साथ दे रहा है, अब तो ये एक ही बॉल के अंदर आ जाएगा, बट ये एक ही बॉल के अंदर आने वाला पोकेमोन नहीं था। तो मैं इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और उसने भी मेरे ऊपर अटैक किया और इस बार भी 27 का कैप्चर रेट दिखा रहा था और मैं तो कंफर्म हो ही चुका था ये आ जाएगा, इसलिए मैं आप लोगों को हाई बोल रहा था, हाई। तो इसको लेकर ये स्केलेटन जैसा पोकेमोन मेरे पास तीन तीन हो गया था। तो इसको पकड़ने के बाद मैं और भी थोड़ा सा सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया। तो मैं यहाँ पर देखा ये तो एंट्री गेट था, मुझे बाहर तो नहीं जाना है, मुझे इस केव का जो बॉस है उस बॉस के साथ फाइट करना है। तो इसलिए मैं फिर से केव के अंदर जाना स्टार्ट किया, लेकिन मुझे रास्ता नहीं मिल रहा था किधर जाऊँ और कहाँ पर मिलेगा वो बॉस। तो मैं अभी जिधर से बाहर आया था मैं फिर से उधर ही जाना स्टार्ट किया और इधर जाने के बाद तो मैं इधर देखा, इधर तो बहुत तगड़ा बहुत खतरनाक फाइट चल रहा था इन लोगों का। जो काम है इन सिंडिकेट वालों का, बेफालतू पे मारता है इन पोकेमोन वालों को। तो इन लोगों से तो मैं फाइट ना करके सीधा मैं शैडोबिक के पीठ पे चढ़ के जाना स्टार्ट किया क्योंकि इन लोगों से फालतू पे फाइट करने की क्या जरूरत है। तो मैं फिर से इस जगह पे आया, आने के बाद मैं फिर से बाहर ही जा रहा था और बाहर जाने के बाद देखा इन लोगों का बहुत अच्छा खासा फाइट चल रहा है। फिर थोड़ा सा सामने जाने के बाद मुझे याद आया मैं जहाँ से घूम के आ गया रास्ता नहीं है बोल के, लेकिन उधर ही रास्ता रहता है। ऊपर की तरफ एक छोटा सा केव जैसा रहता है, उधर ही जाना पड़ता है, उधर एक रास्ता रहता है। फिर मैं इस केव के अंदर फिर से आया और ऊपर की तरफ जब भी देखा तब देखा हाँ ऊपर की तरफ तो स्पेस है, ऊपर की तरफ केव केव जैसा कुछ जगह है। तो मेरा शैडोबिक को मैं बाहर किया, उसका पीठ पे चढ़ने के बाद ऊपर की तरफ मैं जब भी जाया ना, ऊपर की तरफ जाने के बाद मुझे पता चला हाँ कि सामने की तरफ अच्छा खासा स्पेस है, इधर एक रास्ता है केव के अंदर जाने का। फिर मुझे थोड़ा सा सामने के अंदर अंदर आने के बाद मुझे पता चला यही तो मेन रास्ता है, इधर ही तो जाना पड़ेगा, इधर पोकेमोन भी स्पॉन हो रहा है, मतलब मैं इधर जाऊंगा तो मुझे बॉस मिलेगा। तो मैं थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। सामने की तरफ जाने के बाद मुझे इधर और एक स्केलेटन जैसा पोकेमोन देखने के लिए मिला, उसको मैं इग्नोर मारा, उसके साथ फाइट नहीं किया। इधर आने के बाद मुझे तीन तीन रास्ता देखने के लिए मिल रहा था, तो मैं इस साइड की तरफ जाना स्टार्ट किया और इधर जब भी आया तब मुझे जो केव का बॉस है उस बॉस का नजारा मुझे देखने के लिए मिल गया, वो बॉस मुझे देखने के लिए मिल गया। और इस बॉस का नाम तो है सिविलिक्स। इस बॉस को तो मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ क्योंकि इसका एक चालीस लेवल का बॉस था डंजन के अंदर, मैं उसको जाकर पकड़ा था और इसका लेवल है फोर्टी थ्री का, उसका लेवल था फोर्टी का, लेकिन इसका फोर्टी थ्री का लेवल है। मैं जेट ड्रैगन के साथ इसका फाइट लगा रहा हूँ। ये तो एक आइस टाइप का पोकेमोन है और जेट ड्रैगन ड्रैगन टाइप का पोकेमोन है, इसका मतलब जेट ड्रैगन अच्छा खासा मार खाएगा। फिर भी मैं इसके साथ फाइट लगा दिया क्योंकि मेरा जेट ड्रैगन है फिफ्टी लेवल का और उसके अंदर अच्छा खासा पावर है, बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था और ये मुझे भी मारने का बहुत ही कोशिश कर रहा था। मुझे मारने के लिए ये तो एक पानी का एक बॉल फेंका था मेरे ऊपर, बट वो बॉल मेरे पास आया ही नहीं, उसके पास ही टूट गया, उसके पास ही रुक गया। ऐसा क्यों हुआ मुझे पता नहीं, लेकिन मेरा जो जेट ड्रैगन था उसके साथ अच्छा खासा फाइट किया था। फिर मैं मेरा शैडोबिक को भेज दिया, शैडोबिक के अंदर अच्छा खासा पावर है, उसका खतरनाक जो अटैक करेगा और लकीली उस अटैक को ही कर दिया और उस अटैक से इस पोकेमोन को बहुत अच्छा खासा डैमेज मिला और मैं इसको पकड़ने वाला था, लेकिन शैडोबिक सच्ची में कुछ ज्यादा ही पावरफुल है, इसको पूरा ही क्लियर कर दिया। शैडोबिक का जो लास्ट पे रेजर रहता है वो रेजर जाकर इसको पूरा ही मार दिया। तो ये तो मर गया। इसको मारने के बाद मैं बाहर आने के लिए आ गया और इधर मुझे दो चेस्ट मिल गया, इस चेस्ट को ओपन किया और यहाँ से मुझे थोड़ा बहुत कुछ सामान मिल गया और इस केव से मैं बाहर भी आ गया। जिस बॉस को मारने के लिए आया था, जिसको पकड़ने के लिए आया था, उसको तो पकड़ नहीं पाया, बट वो मर गया। फिर मेरा शैडोबिक को बाहर किया, शैडोबिक को बाहर करने के बाद शैडोबिक के पीठ पे चढ़ के थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट किया, सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया। मुझे यहाँ पर थोड़ा सा बिल्डिंग जैसा कुछ देखने के लिए मिल रहा था, तो मैं थोड़ा सा सामने की तरफ गया। तो यहाँ पर जाने के बाद मुझे एक सामने गोल्डन चेस्ट मिल गया, इस चेस्ट को ओपन किया, थोड़ा बहुत की वगैरह मिला। मिलने के बाद मुझे एक सामने पोकेमोन देखने के लिए मिला। ये तो अभी से सो रहा था, मैं सोचा ये सो रहा है, बट ये तो मारने के लिए आ रहा था मुझे। तो इसके साथ मैं फाइट ना करके ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट किया क्योंकि मुझे एक पेड़ देखने के लिए मिला। इस पेड़ पे बहुत सारा फल था, इस फल को मैंने उठा लिया। इस फल से मैं बहुत काम कर सकता हूँ, मेरा बहुत सारे पोकेमोन को बहुत सारे अलग अलग अटैक मैं सिखा सकता हूँ, इसलिए सारे फल को उठाने के बाद ऊपर की तरफ मैं फिर से जाना स्टार्ट किया। फिर मैं थोड़ा सा और भी सामने की तरफ गया और इस जगह को थोड़ा सा देखते देखते अच्छा खासा मेरा रात भी हो गया था। ऐसे भी शाम होना स्टार्ट हो चुका था, तो इस जगह को देख के घूमते घूमते तो मेरा रात ही हो गया। और रात में आने के बाद मुझे पता चला इस रात के टाइम इस आइस बायो के अंदर बहुत सारे अलग अलग पोकेमोन रहता है, बहुत सारे अलग अलग पोकेमोन स्पॉन होता है। तो मैं इस जगह पे थोड़ा सा टाइम दिया और इस जगह को थोड़ा सा घूम के देखा कुछ अलग पोकेमोन मिलता है कि नहीं। तो यहाँ पर कुछ चीज मुझे मिला, उसको मैंने उठा लिया। उठाने के बाद थोड़ा सा ऊपर की तरफ मैं जब भी गया तभी मुझे यहाँ पर एक आइस टाइप का कुछ पोकेमोन हवा में उड़ते हुए देखने के लिए मिल गया। ऐसा ही same to same Pokemon lava के उधर भी रहता है और ये आइस टाइप का इस जगह पे भी स्पॉन होता है, लेकिन ये आइस टाइप का पोकेमोन है और लावा पे जो रहता है वो फायर टाइप का पोकेमोन है। तो इसके साथ मैं फाइट स्टार्ट कर दिया इसको मारने के लिए, इसके ऊपर बंदूक का गोली मारा। मैं मेरा शैडो बुक के नहीं भेजा क्योंकि शैडो बुक जाएगा तो मार ही देगा। तो मैं थोड़ा बहुत बंदूक का गोली मारने के बाद इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका और मेरा क्या किस्मत है, एक ही कैप्चर बॉल के अंदर एक कैप्चर भी हो गया। ऐसा लगा कि मेरा बंदूक के अंदर कोई जादू आ चुका है, मेरा बंदूक का गोली लगेगा तो वो एक ही कैप्चर बॉल के अंदर कैप्चर हो जाएगा। चलो बहुत अच्छा खासा मजाक किया मैंने। तो मेरा शैडोबिक को बाहर किया, बाहर करने के बाद शैडोबिक के पीठ पे चढ़ के मैं फिर से सीधा चला गया। मेरा जो सामने फास्ट टेबल था उस फास्ट टेबल की तरफ मुझे घर जाना था क्योंकि अच्छा खासा रात होना स्टार्ट हो चुका है। अब बहुत अच्छा खासा रात हो चुका है। तो मैं जल्दी से जो मेरा फास्ट टेबल था उस फास्ट टेबल के पास गया और फास्ट टेबल की मदद से सीधा मैं मेरा घर पे चला गया। तो मेरा घर मेरा बेस के अंदर आने के बाद और ज्यादा टाइम वेस्ट ना किया, सीधा मैं मेरा रूम की तरफ जाना स्टार्ट किया क्योंकि अच्छा खासा रात हो चुका है, अब मुझे सोना ही पड़ेगा। तो मैं सीधा मेरा रूम के अंदर आया। रूम के अंदर आने के बाद देखा यहाँ पर चिक्की भी कितना क्यूट से सो रहा था। तो मैं चिक्की को देखा, देखने के बाद मेरा बेड के अंदर सो गया और सोने के बाद सुबह कर लिया। सुबह करने के बाद मेरा घर से मेरा रूम से मैं बाहर गया। बाहर जाने के बाद मैं थोड़ा सा पाल्स टेबल के पास जाने के बाद मेरा मैप को ओपन करके देखा। मैप को ओपन करने के बाद मुझे पता चला आइस बायो के अंदर तो अभी भी बहुत सारे पोकेमोन है, जैसे कि किंग पाका और एक लाइली करके बॉस पोकेमोन है। ये है दो दो पोकेमोन है, ये बॉस पोकेमोन है। मैं इन लोगों को अभी तक पकड़ा नहीं हूँ। तो और क्या, मैं सीधा पाल्स टेबल के पास गया और जाने के बाद एक फायर टाइप का एक आग टाइप का पोकेमोन ले लिया, ड्रैगन को मेरा रख दिया। रखने के बाद सीधा किंग पाका के पास जो फास्ट टेबल था उस फास्ट टेबल पे मैं चला गया और जाने के बाद मुझे पता चला ये किंग पाका तो इस फास्ट टेबल से ज्यादा दूर ही नहीं है, फास्ट टेबल का नीचे ही रहते हैं। तो मैं सीधा चलना स्टार्ट किया उसका केव की तरफ। इसका केव तो थोड़ा सा ऊंचा जगह पे ही है, तो सीधा मैं इसका केव के ऊपर अंदर जाना स्टार्ट किया। हाँ, केव के अंदर जाना स्टार्ट किया। बाहर थोड़ा बहुत लैम्प वगैरह लगा के रखा था जहां पर आग जल रहा था। तो मैं सीधा फास्ट जाना स्टार्ट किया, बहुत जल्दी जाना स्टार्ट किया और अंदर जितने भी जाना स्टार्ट किया उतना ही अंधेरा हो रहा था, इसलिए मेरा पास जो मसाल था उसको मैंने जला लिया। मैं तो सोचा इसका केव छोटा सा ही होगा, बट इसका केव भी बहुत ज्यादा लंबा है। तो और थोड़ा सा जाने के बाद इस किंग पाका को देखने के लिए मिला और ये किंग पाका थोड़ा सा ब्लू कलर और व्हाइट कलर का था। इसका लेवल था 46 लेवल का और इसका नाम था किंग पाका क्रिस। उस किंग पाका से तो ये बहुत अलग है। तो मेरा फायर टाइप का पोकेमोन को मैंने बाहर कर दिया उसके साथ फाइट करने के लिए, लेकिन ये तो मेरे पास ही आ रहा था। तो मैं थोड़ा सा अंदर गया, लेकिन किंग पाका मुझे कुछ बोला नहीं, तो उसके ऊपर दो चार गोली मैंने मार दिया। तो और क्या, गोली लगने के बाद हो गया पागल जैसा, आ गया मारने के लिए और मेरा जो फायर टाइप का पोकेमोन था उसके ऊपर एक आग का गोला मार दिया। उसके ऊपर आग जब ही लग गया तब उसको डैमेज दे रहा था, आग उसको डैमेज दे रहा था ट्वेंटी थ्री थ्री करके। और मेरा जो फायर टाइप का पोकेमोन था बहुत अच्छा खासा उसको फायर करके डैमेज दे रहा था। और किंग पाका भी, जैसे किंग पाका का जंप करने का और भी बहुत सारे अटैक होता है, वो ऐसे अटैक कर रहा था और किंग पाका मेरे ऊपर भी अटैक कर रहा था। लेकिन अब उस किंग पाका से ये सच्ची में बहुत अलग है, लेकिन ये किंग पाका आइस टाइप का अटैक करता है और लेकिन और वो किंग पाका जो है वो कुछ अलग टाइप का क्या उटपटंग अटैक करता है, बट इसका अटैक कुछ आइस टाइप का वाटर टाइप का अटैक था। और मेरा जो फायर टाइप का पोकेमोन था ब्लाजागट, उसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दिया। डैमेज देने के बाद मैंने उसके ऊपर फास्ट एक कैप्चर बॉल फेंका। ये हाइपर स्पेयर था, कहाँ आएगा, लेकिन आया नहीं, फोर परसेंट रेटिंग दिखाया।
का
फिर मैं एक अल्ट्रा स्पेयर फेंका, अल्ट्रा स्पेयर फेंका और तो टेन परसेंट रेट दिखाया तो नहीं आया, तो मैं उसके ऊपर और एक अल्ट्रा स्पेयर फेंका। इस बार ट्वेंटी टू का रेट दिखाया, मैं सोचा अब आ जाएगा, बट इससे भी बाहर आ गया। तो मैं उसके ऊपर दो चार गोली मारा, गोली मारने के बाद मैं उसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और इस बार जो कैप्चर रेट दिखा रहा था ट्वेंटी थ्री का रेट दिखा रहा था। मैं सोचा अब आ ही जाएगा और फाइनली मैं जो सोचा ऐसा ही हो गया, ये आ गया इस कैप्चर बॉल के अंदर बहुत फास्ट की। तो इसको पकड़ने के बाद सीधा मैं निकल पड़ा बाहर जाने के लिए। मेरा शैडोबिक को बाहर किया, उसका पीठ पे चढ़ा और पीठ पे चढ़ने के बाद यहाँ पर एक फनी सीन हो गया था मेरे साथ। मैं वो बाहर जाने का रास्ता ही नहीं मिल रहा था मुझे, मैं बाहर जाने का रास्ता ढूंढ रहा था, मैं किधर से आया था वो मुझे मिल ही नहीं रहा था। तो थोड़ा सा घूमने के बाद मुझे दिखा वो जब बाहर जाने का रास्ता, तो सीधा फुल स्पीड से मैं इसका केब से बाहर आ गया और बाहर आने के बाद मैप ओपन करके देखा, यहाँ पर तो और एक बॉस है जिसका नाम है लाइली, उसका लेवल है फोर्टी नाइन लेवल का। भाई साहब फोर्टी नाइन लेवल का एक बॉस जो आइस टाइप का पोकेमोन है यहाँ पर रहता है। तो और क्या, इसको भी पकड़ने के लिए मैं तैयार हो गया। मेरे पास तो फायर टाइप का पोकेमोन है जो इसके साथ अच्छा खासा फाइट कर सकता है। मेरा ये फायर टाइप का पोकेमोन फिफ्टी लेवल का पोकेमोन के साथ अच्छा खासा फाइट करते। तो और क्या, मैं फास्ट लेवल के पास आया और फास्ट लेवल की मदद से सीधा सीधा उस लाइली के पास जो फास्ट लेवल था उस फास्ट लेवल के अंदर मैं जंप किया और जंप करने के बाद सीधा मैं निकल पड़ा उसके साथ फाइट करने के लिए। और मैं यहाँ पर जब आया तब मुझे यहाँ पर मशीन गन चलने का आवाज सुनने के लिए मिला और देखा यहाँ पर इन लोगों का तो बहुत तगड़ा फाइट चल रहा है, मशीन गन चला रहे हैं। मैं और उन लोगों की तरफ ना देखा ना उन लोगों के साथ पंगा लिया, क्योंकि मशीन गन के अंदर बहुत पावर है, बहुत अच्छा खासा डैमेज देता है। तो मैंने शैडोबिक को बाहर किया, उसका पीठ पे चढ़ा और पीठ पे चढ़ने के बाद मैं आपको एक बार ओपन करके देख लिया कहाँ पर है वो, तो सीधा चला गया उसका केप के पास। दूर से मुझे उसका केप देख रहा था। ये सिंडिकेट वाले इतना हरामी है, ये खुद खुद के साथ ही फाइट करते हैं, भाई लोगों के साथ फाइट करते हैं, कितना हरामी है। तो इसका केप के पास आया और केप के पास आने के बाद सीधा मैं इसका केप के अंदर भी फास्ट बहुत जल्दी जाना स्टार्ट किया इसके केप के अंदर की तरफ। इसका केप के अंदर जाने के टाइम में मेरा फायर टाइप का पोकेमोन को भी सेट कर लिया, जिसके साथ जाने के बाद फाइट स्टार्ट कर दूंगा। तो फुल स्पीड से मैं जाना स्टार्ट किया, जैसे जाता हूँ ऐसे जाने पे मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत फास्ट भी जाता हूँ। और इसका केप भी थोड़ा सा लंबा है और थोड़ा सा जाने के बाद मुझे इसका नज़ारा देखने के लिए मिला, ये मुझे देखने के लिए मिल गया। ये लाइली, इसका लेवल था 49 लेवल का। और इसको देखने के बाद मैं थोड़ा सा डर गया, मैं थोड़ा दिमाग ही घूम गया, क्योंकि ये आइस टाइप का पोकेमोन नहीं था, ये था डार्क टाइप का पोकेमोन। और इसके साथ फाइट करने के लिए मुझे ड्रैगन की जरूरत था, क्योंकि एक डार्क टाइप का पोकेमोन को एक ड्रैगन टाइप का पोकेमोन ही तगड़ा डैमेज देता है। और मेरा जो ड्रैगन टाइप का पोकेमोन है उसको मैं घर पे छोड़ के आया और मेरा ये फायर टाइप का पोकेमोन इसके साथ तगड़ा फाइट तो नहीं कर पा रहा है। और ये ऊपर से मेरे ऊपर कितना खतरनाक खतरनाक डैमेज दे रहा है, मेरा शील्ड को आधा ही तोड़ दिया। तो मैंने इसको, मेरा जो फायर टाइप का पोकेमोन था इसको मेरा जेब पे ले लिया। मेरा जेब पे लेने के बाद मेरा जो अनुबिस था मैंने उस अनुबिस को छोड़ दिया इसके साथ फाइट करने के लिए। थोड़ा बहुत अनुबिस उसको अच्छा खासा डैमेज दे सकता है। और अनुबिस को छोड़ने के साथ साथ अनुबिस हवा पे उड़ के इसके ऊपर धड़ाम से एक शॉट मार दिया। अनुबिस बहुत अच्छा डैमेज दिया, दो का एक डैमेज दिया। और जो होता है अनुबेस के साथ ग्लिच किसी पत्थर बगैर पर रुक जाता है, इसलिए मैं अनुबेस को मेरा जेब पे ले लिया और मेरा जो शैडोबिक था उसको मैंने बाहर कर दिया। डार्क वर्सेस डार्क का फाइट चलेगा, अटैक चलेगा। और मेरा जो शैडोबिक था इसके ऊपर उसका जो तगड़ा अटैक था उसके ऊपर तगड़ा अटैक कर दिया। और जो लाइली था मेरा शैडोबिक के ऊपर अच्छा खासा मतलब फायर कर रहा था, तभी मेरा शैडोबिक को मैं बचा के फिर से बाहर किया। और ये दोनों तो एक ही सेम सेम अटैक दोनों के ऊपर ही करा। और इस लाइली के अटैक से मेरा शैडोबिक को मैं बचा भी रहा था और फिर से मेरा शैडोबिक को भेज रहा था, लेकिन मेरा शैडोबिक चार्ज होने में कुछ ज्यादा ही टाइम लेता है। अटैक करने के लिए जो चार्ज होता है ना वो कुछ ज्यादा ही टाइम टाइम लेता है, बट मेरा शैडोबिक उसको अच्छा खासा डैमेज भी देता है। फिर से उसका जो तगड़ा शॉट था वो तगड़ा शॉट कर दिया। इस जगह पे मेरा जेडू रहता तो वो अच्छा खासा इसको मार सकता था, क्योंकि जेट ड्रैगन एक ड्रैगन टाइप का पोकेमोन है और ये है डार्क टाइप का पोकेमोन। डार्क टाइप का पोकेमोन को ड्रैगन टाइप का पोकेमोन तगड़ा मारता है। लेकिन इस जगह पे डार्क वर्सेस डार्क चल रहा है, लेकिन मेरा जो शैडोबिक है ये कुछ ज्यादा ही मार खा रहा है। मेरा शैडोबिक को मैं हेल्प करने के लिए मैं इसको गोली भी मार रहा था, इसको गोली मार के थोड़ा बहुत डैमेज कर रहा था, जिससे शैडोबिक को थोड़ा सा आसानी हो जाए, शैडोबिक थोड़ा सा हेल्प मिल जाए शैडोबिक, जिससे इसको अच्छा खासा डैमेज दे पाए। और शैडोबिक इसका जो डार्क टाइप का अटैक था वो अटैक भी कर रहा था और मैं इसको बचा भी रहा था इस लाइली के अटैक से। लेकिन ये लाइली तो मेरे ऊपर ही अटैक कर रहा था, मैं शैडोबिक को बचाया लेकिन वो जो अटैक था मेरे लिए आ रहा था। और तभी मेरा शैडोबिक उसका तगड़ा अटैक कर दिया और इसको अच्छा खासा डैमेज लग गया। और तुरंत मैं इसके ऊपर एक लेजेंडरी स्पेयर फेंक दिया, क्योंकि ये है एक 49 लेवल का पोकेमोन, इसलिए इसके ऊपर फेंक दिया। और मैं सोचा ये एक ही कैप्चर बॉल के अंदर आ जाएगा, बट नहीं आया, तो मैं इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और इस बार भी अच्छा खासा कैप्चर रेट दिखा रहा था। मैं तो हो ही गया था हाँ आ जाएगा, बट इस पे भी नहीं आया। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा गोली मारा और एक ही गोली था मेरा बंदूक के अंदर, मेरा लॉन्ग गन के अंदर, तो इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका। इस कैप्चर बॉल के अंदर चौदह परसेंट रेट दिखाया, बाहर आ गया। तो मेरा एक जो गोली था उसके ऊपर मार दिया। फिर मैं इसके ऊपर शॉर्ट गन का दो चार गोली मारा। गोली मारने के बाद मेरा जो शॉर्ट गन था वो रिलोड पे आ चुका था, तो मैं तुरंत रिलोड कर लिया। और इसका बहुत सारे अटैक आ रहा था, तो मैं दरम दरम से इसके ऊपर दो गोली मारा और एक लेजेंडरी स्पेयर फेंक दिया। इस बार फिफ्टीन परसेंट रेट दिखा रहा था, मैं सोचा इस बार आएगा, बट इस बार भी नहीं आया। इसका एक बहुत खतरनाक अटैक आया, उस अटैक से मैं डॉच कर लिया और इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और कैप्चर बॉल फेंकने के साथ साथ ये इससे भी डॉच कर लिया। और ये पास आने के बाद मेरे ऊपर ऐसा एक डार्क टाइप का अटैक किया जो मेरा स्किन को पूरा ही ब्लैक कलर का कर दिया था। मैं तो अब सोच लिया था अब मेरा खेल खत्म हो चुका है, अब मेरा खेल खत्म हो जाएगा, क्योंकि मैं वन तक इसका हेल्थ लेकर आ चुका हूँ, अब मुझे मरना पड़ेगा। मैं इतना सारे कैप्चर बॉल फेंका, जो लेजेंडरी स्पेयर था अब मैं लेजेंडरी स्पेयर फेंकना छोड़ना बंद कर दिया। अब मैं उसके ऊपर अल्ट्रा स्पेयर फेंका, अल्ट्रा स्पेयर का तो थोड़ा बहुत रेट दिखाया लेकिन आया नहीं। उसका एक बहुत खतरनाक अटैक भी आया, मैं उसके ऊपर फिर से गोली मारा, बंदूक का दो चार गोली मारा। गोली मारने के बाद मेरा बंदूक को रिलोड किया, रिलोड करने के बाद मैं फिर से उसके ऊपर हेड के दो चार गोली मारा और मैं गलती से इसको इतना ज्यादा मार दिया कि ये पूरा ही खत्म हो गया, पूरा ही क्लियर हो गया। दत्त सठ यार, मैंने नजर ही नहीं रखा उसका हेल्थ के ऊपर और मैंने गोली ज्यादातर उसका हेड पे मार दिया। ये मेरा गलती था कि मैं उसका हेड के ऊपर ज्यादा गोली मार दिया और मेरा जो उसका हेल्थ था ना उसका नजर मेरा नहीं था यार, उसका हेल्थ के ऊपर मेरा नजर ही नहीं था।
यार आराम से कैप्चर हो जाता ये, मैं इसका हेल्थ कितना ज़्यादा कम कर दिया था। अब मैं दो चार हाइपर स्पेयर फेंक देता या फिर अल्ट्रा स्पेयर फेंक देता तो ये आ जाता। यार यार जो हो गया वो सो हो गया, मुझे फिर से आना पड़ेगा इसको पकड़ने के लिए, मैं छोड़ूंगा नहीं। या फिर से रिस्पॉन्स जब होगा मैं इसको फिर से पकड़ने के लिए आऊंगा। तो इसका कैप से मैं बाहर आना स्टार्ट कर दिया मेरा शैडो बिग के पीठ पे चढ़ के। तो इसका कैप से बाहर आने के बाद और ज्यादा टाइम वेस्ट ना करके मैं सीधा चला गया फास्ट टेबल के पास, क्योंकि फास्ट टेबल के मदद से मैं सीधा घर पे जाने वाला हूँ, क्योंकि मुझे अब बहुत सारे अल्ट्रा और लेजेंडरी स्पेयर बनाना है। मैं बहुत सारे स्पेयर बनाऊंगा, फिर मैं इसको फिर से पकड़ने के लिए आऊंगा। अब मुझे एक रात गुजारना पड़ेगा तभी ये इस जगह पे फिर से रिस्पॉन्ड होने वाला है। तो मैं सीधा मेरा फास्ट टेबल के पास आया और फास्ट टेबल की मदद से सीधा मैं मेरा घर पे लॉन्च किया, मेरा घर पे जंप किया। और घर पे जाने के बाद ही और थोड़ी देर बाद मेरे घर के ऊपर एक रेड पड़ा और उस रेड के अंदर बहुत सारे अलग अलग पोकेमोन आया और इस सारे पोकेमोन मेरे पास तो नहीं था, तो इसलिए मैं पकड़ने के लिए आ गया और इन लोगों के ऊपर दो चार शॉर्ट गन का गोली मारा। और मेरे पास शॉर्ट गन का ज्यादा गोली नहीं था और फोर गोली था, तो इन लोगों के ऊपर मैं गोली मार के थोड़ा बहुत डैमेज किया। इन लोगों को कैप्चर करने के लिए तो डैमेज करना ही पड़ेगा और मेरे पास जितने भी गोली था वो सारे के सारे गोली मैं इन लोगों के ऊपर वेस्ट कर दिया, इन लोगों के ऊपर मार के खत्म कर दिया। और लास्ट पे और दो ही गोली था, तो उन दो गोली को मैंने रिलोड किया। रिलोड करने के बाद इन लोगों को मारा, इन लोगों के ऊपर मार के दो गोली को भी मैंने वेस्ट करके खत्म कर दिया। इन लोगों को थोड़ा बहुत डैमेज किया और कैप्चर बॉल फेंका। इसके इस डैमेज के अंदर और इस कैप्चर बॉल के अंदर थोड़ी आएगा क्या, तो मैं इसके ऊपर एक हाइपर स्पेयर फेंका, उस पर भी कुछ नहीं हुआ। तो मैं मेरा शैडोबिक को बाहर किया। अब मेरे पास बंदूक का गोली नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ कर नहीं सकता। तो शैडोबिक का जो तगड़ा पावर था वो पावर मैंने इसके ऊपर मार दिया, इन लोगों के ऊपर मार दिया। तो ये सारे के सारे सो गया, सारे के सारे इन लोगों का खेल खत्म हो गया। सच्ची में शैडोबिक के अंदर बहुत अच्छा खासा पावर है। इन लोगों का डेड बॉडी नीचे गिरा था और इन लोगों का इतने सारे रेट आया था, इतने सारे पोकेमोन आया था इन लोगों ने रेट मारने के लिए, सिर्फ और एक ही बचा है और ये एक ही पक्षी बचा है, तो इसको भी मैं मारने का कोशिश किया। तो मेरा जो शैडोबिक का वो जो अटैक था वो चार्ज हो रहा था, तो मैं इनके ऊपर अटैक करने का कोशिश किया। शैडोबिक का जो कुछ डार्क टाइप का अटैक रहता है वो अटैक करने का कोशिश किया, बट वो सारे अटैक नहीं लगा इन लोगों के ऊपर। तो शैडोबिक का जो सबसे पावरफुल अटैक था वो चार्ज हो रहा था, तो मैं उसको चार्ज होने दिया। तो मैं थोड़ा सा दूर गया, दूर जाने के बाद इन लोगों के ऊपर दो चार कैप्चर बॉल मार के देखा। मैं सोचा आ जाएगा, तो कैप्चर बॉल मारा था, कैप्चर बॉल ही टूट रहा था, इन लोगों के ऊपर कैप्चर नहीं हो रहा था। तो मैं सबसे पावरफुल और जो अटैक था वो अटैक मैंने इन लोगों के ऊपर किया, बट इन लोगों के ऊपर वो अटैक टच ही नहीं हुआ, इन लोगों के ऊपर टच भी नहीं हुआ। और ना अभी मेरे पास लॉन्ग गन की एमो है, ना मेरे पास शॉर्ट गन की एमो है, जिससे मैं इन लोगों को डैमेज करके थोड़ा बहुत कैप्चर कर सकूं, लेकिन कुछ कर नहीं सकता, मेरे पास कुछ भी नहीं है। अब मैं इंतजार कर रहा था ये लोग जब बाहर आएगा तब मैं इन लोगों के ऊपर कैप्चर बॉल फेंकने का कोशिश करूंगा। अब इन लोगों का जो रेट है वो खत्म होने ही वाला है। और मेरा जो घर है, मैं जिस पोजीशन पे घर बनाया हूँ, कोई भी रेट मेरे घर पे आता नहीं है। तो इन लोगों को जाने का टाइम आ चुका है, तो मैं इन लोगों के पास गया, मैं फिर से अटैक करने का कोशिश किया, लेकिन अटैक चार्ज हो रहा था। लेकिन थोड़ी देर बाद ये लोग जाकर डिस्पोन हो गया, गायब हो गया ये लोग। सच्ची में ये रेट देख के मुझे मजा ही आ गया, बहुत खतरनाक। देखो उधर उन लोगों का लाश गिरा है यार, क्या खतरनाक रेट हुआ। आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताना। क्या आप लोगों को ये वाला रेट कैसा लगा।
लगा।
तो रेट खत्म होने के बाद मैं मेरा ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट किया, मेरा घर की तरफ जाना स्टार्ट किया और सच्ची में मेरा घर जो पोजीशन के अंदर है ना बहुत खतरनाक है। किसी भी रेट, कोई भी रेट मेरा घर के ऊपर आता नहीं है। तो मैं घर पे जाने के बाद मेरे लिए कुछ पाल्स बॉल, कुछ गन का एमओ और कुछ हाइपर स्पेयर, लेजेंडरी स्पेयर बनाने के बाद मैं फिर से चला गया मेरे पाल्स टेबल के पास।
नहीं है।
और पाल्स टेबल के पास जाने के बाद मैं फिर से उस 49 लेवल का जो लाइली पोकेमोन है जिसको मैं पकड़ नहीं पाया था, वो मर गया था, उसको पकड़ने के लिए मैं फिर से निकल पड़ा मेरे शैडो बीक के पीठ पे चढ़ के। उसको मैं पकड़ने के लिए गया था तब वो तो मर गया था, मैं पकड़ नहीं पाया था, उसको मैं मार दिया था। बहुत फास्ट किल मेरा हो चुका था, लेकिन मुझे वो पकड़ना था, तो इसलिए मैं फिर से उसका केप के पास आ चुका हूँ, उसको केप के सामने आ चुका हूँ, उसको केप के अंदर जाकर मैं उसको फिर से पकड़ने वाला हूँ। और इस बार वो वाला गलती और नहीं करूंगा। मैं पचास अल्ट्रा स्पीयर और भी बहुत सारे कैप्चर बॉल में बना के लेकर आया हूँ, क्योंकि इस बार और कैप्चर बॉल की कमी नहीं पड़ना चाहिए। तो मैं जल्दी से फटाक से चलना स्टार्ट किया उसका केप के अंदर और जो आधा अधूरा काम था उस आधा अधूरा काम को पूरा करने के लिए मैं इसका केप के अंदर इसके पास मैं फिर से आ चुका हूँ, इसके साथ फाइट करने के लिए मैं फिर से आ चुका हूँ। इसको इस बार तो मैं पकड़ के ही जाऊंगा। और इस बार मैं मेरे जेट ड्रैगन को भी साथ पे लेकर आया हूँ, जिससे इसको अच्छा खासा डैमेज दे पाए, क्योंकि ये है डार्क टाइप का पोकेमोन, मेरा जेट ड्रैगन है एक ड्रैगन टाइप का पोकेमोन, तो इसको अच्छा खासा तगड़ा डैमेज दे सकता है। तो मैं मेरा जेट ड्रैगन को बाहर कर दिया उसके साथ फाइट करने के लिए, लेकिन जेट ड्रैगन मेरे पास आना स्टार्ट करा। इसके ऊपर मैं जब दो चार गोली मारा तब मेरा जेट ड्रैगन अटैक करना उसके ऊपर स्टार्ट कर दिया। इस लाइली के ऊपर क्या खतरनाक ड्रैगन शॉट मार रहा था मेरा जेड। इसके अटैक और इसका डैमेज देख के तो मैं समझ ही गया इसके साथ फाइट करने पे मुझे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इसको तो तगड़ा से तगड़ा डैमेज दे रहा था मेरा जेट ड्रैगन। और ये जो लाइली है ये मेरा जेट ड्रैगन को उतना अच्छा डैमेज तो नहीं दे पा रहा, लेकिन कभी कभी बर्फ पे जमा भी दे रहा था। तो इसलिए मैं मेरा जेट ड्रैगन को मेरे पास लेकर फिर से उसके साथ फाइट करने के लिए भेज रहा था, जिससे मेरा जेट ड्रैगन थोड़ा सा अब मुझे पता नहीं क्या हुआ इस लाइली का, जेट ड्रैगन को छोड़ के ये मेरे तरफ आ रहा था मुझे मारने के लिए, कुछ अटैक कर रहा था, बट मेरा जेडुक सच्ची में बहुत तगड़ा है, वो मेरा अटैक वो खुद खा रहा था, लेकिन ये लाइली तो मेरे ऊपर पड़ रहा था, मेरे ऊपर बहुत सारे अटैक कर रहा था।
रिकवर हो जाए।
जेट ड्रैगन बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था, इसलिए मैं जेट ड्रैगन को मेरे पास ले लिया, क्योंकि इसका हेल्थ 800 तक कर दिया है। तो अब मैं थोड़ा बहुत उसके ऊपर गन का एमो मारूंगा और उसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंकूंगा। तो इसलिए मैं थोड़ा बहुत उसको गन से डैमेज करा और थोड़ा सा डैमेज करने के बाद मैं उसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंका। फर्स्ट कैप्चर बॉल फेंका 100 हेल्थ के अंदर 7% रेट दिखाया। मैं तो सोचा था इस पर नहीं आएगा, तो मैं इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका, इस बार भी 7% रेट दिखा रहा था, बट इस बार भी नहीं आया। तो मैं और एक कैप्चर बॉल फेंका, मैं सोचा आएगा तो लेजेंडरी स्पीयर फेंक रहा था मैं, 15% रेट दिखाया और इस बार भी कैप्चर नहीं हुआ, वो बाहर आ गया। तो इसको मैं गन से थोड़ा बहुत डैमेज किया, डैमेज करने के बाद इसके ऊपर फिर से मैं एक लेजेंडरी स्पीयर फेंका, 16% रेट दिखाया और इससे भी बाहर आ गया। अब तो मैं सोच लिया था ये अच्छा खासा टाइम लेने वाला है, बहुत सारे कैप्चर बॉल खाएगा, तो मैं इसके ऊपर फिर से कैप्चर बॉल फेंका। अब मैं स्पैम करने के लिए तैयार हो चुका था, इसके ऊपर मैं स्पैम करने वाला था। 16% रेट दिखाया, 47% रेट दिखाया और लकीली इस कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। सच्ची में मैं सोचा था मेरे पास जितने भी लेजेंडरी स्पेयर है वो सारे के सारे इसके ऊपर फेंकना पड़ेगा, बट मेरा किस्मत मेरे साथ दे दिया और इस कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। इसको कैप्चर करने के बाद मैं कितना खुश हुआ था, क्योंकि इसको मैं एक बार पकड़ने के लिए आया था तब ये मेरे कैप्चर पे नहीं आया था, पूरा मर गया था। नेक्स्ट टाइम आने के बाद मैं इसको कैप्चर किया, इसलिए मैं इस जगह को अच्छे से घूम के देखा, अच्छे से घूमा, अच्छे से खुशियां मनाया इस जगह के अंदर में। फिर मैं निकल पड़ा इस केव से बाहर जाने के लिए। बहुत तेजी से मैं हवा के जैसा इस केव से बाहर निकल पड़ा। तो केव से बाहर आने के साथ साथ मेरे शैडोबिक को मैंने बाहर किया और मेरे शैडोबिक के ऊपर चढ़ के मेरे घर के तरफ में निकल पड़ा उस फास्ट ट्रेवल की तरफ से, क्योंकि फास्ट ट्रेवल पे जाऊंगा और फास्ट ट्रेवल से जंप करूंगा सीधा मेरा घर पे। तो मैं फास्ट ट्रेवल की तरफ जा ही रहा था तब मुझे दूर से ही एक अंडा देखने के लिए मिल गया। इतना दूर से ये इतना बड़ा लग रहा है तो इसका पास पे जाऊंगा तो कितना बड़ा होगा। तो मैं देखा ये एक बड़ा अंडा है तो इसको छोड़ना ही चाहिए। तो मैं जल्दी से चला गया उस अंडे के पास और उस अंडे के पास जाने के बाद उस अंडे को मैंने उठा लिया, क्योंकि उस अंडे से कोई अच्छा एक पोकेमोन निकल जाए तो। तो इस अंडे को उठाने के बाद मैं सीधा निकल पड़ा उस फास्ट ट्रेवल की तरफ और उस फास्ट ट्रेवल के पास जाने के बाद सीधा जंप किया इस फास्ट ट्रेवल से मेरा बेस के अंदर, मेरा घर के अंदर। तो मैं मेरा बेस के अंदर, मेरे घर के अंदर चला आया। तो घर के अंदर आने के बाद मैं सीधा चला गया इंक्यूबेटर के पास और उस अंडे को मैंने दे दिया और उस अंडे को देने के बाद हैच किया, हैच करके ओपन किया तो सोजारू अकबा करके कोई एक पोकेमोन निकला और ये पोकेमोन जाना पहचाना सा लग रहा है मुझे। हाँ, ये पोकेमोन वो जो रेट आया था उस पर भी आया था, मैं उसको मार दिया था, पकड़ने का कोशिश किया था बट उसको पकड़ नहीं पाया था। तो फिर मेरा ड्रेस को मैंने चेंज कर लिया, फायर ड्रेस कर लिया। अब मैं कुछ केव के अंदर जाकर फाइट करने वाला हूँ। कुछ केव को मैं देख के रखा था जिस केव के अंदर मैं डर के मारे गया था नहीं, क्योंकि उसके अंदर कुछ खतरनाक कुछ अल्ट्रा पोकेमोन निकल जाए तो इसके इसके वजह से मैं उस केव के अंदर नहीं गया था। तो अभी तो मैं तगड़ा हो चुका हूँ, अब तो मैं फाइट कर सकता हूँ, इसलिए इसी रास्ते पे मैं जाऊंगा तो सामने एक केव है, उस केव के अंदर कुछ तगड़ा एक बॉस है, उस तगड़े बॉस के साथ फाइट करने के लिए मैं निकल आया और इस शैडो बीक के पीठ पे चढ़ के आ गया इस केव के सामने। इस केव के अंदर मैं जाने वाला हूँ। इस केव के बाहर बहुत सारे आयरन है भाई, इस जगह पे अनलिमिटेड आयरन फार्म भी बना सकते हो यार, कितने सारे आयरन है इस जगह पे। तो चलो केव के अंदर जाते हैं और इस केव के अंदर मैं जब भी गया तभी इस जगह पे जिधर ही देखो उधर लावा और फायर देखने के लिए मिला। इस केव के अंदर जितने भी पोकेमोन है उन सारे लोगों के साथ तगड़ा फाइट होने वाला है मेरा, क्योंकि ये लोग तो बहुत खतरनाक होगा, ये सारे के सारे लावा वाले पोकेमोन ही होगा। बट मैं थोड़ा सा अंदर आने के बाद मुझे यहाँ पर क्या देखने को मिला, ये तो इलेक्ट्रिक टाइप का पोकेमोन है, ये और कोई नहीं, ये मुशांडा 2.0 है। <laughs> गाइस ये मुसांडा 2.0 नहीं, इसका नाम है मुशांडा लक्स। मैं इसको 2.0 बोल के बुलाता हूँ। ये मोटा इस लावा इस जगह पे क्या कर रहे हैं मुझे कुछ समझ में नहीं आया। ये दोनों था इसलिए मैं इन लोगों से कोई पंगा नहीं लिया, क्योंकि इन दोनों के साथ पंगा लूंगा तो खेल खत्म मेरा। इस केव के अंदर घुसने के साथ साथ ही मुझे खतरनाक पोकेमोन देखने के लिए मिल गया। तो अब मैं जब थोड़ा सा अंदर जाऊंगा और क्या क्या देखने के लिए मिलेगा, तो जाते हैं अंदर की तरफ। चलना मैं स्टार्ट किया, सामने की तरफ थोड़ा सा गया तो जिधर ही देखो लावा और लावा, मैं और मेरा पोकेमोन दोनों ही गिर गया, तो खेल खत्म हम दोनों का ही। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर जो बॉस है वो बॉस पोकेमोन कैसा होगा, तो इसलिए मैं अंदर की तरफ जाना स्टार्ट किया। और यहाँ पर कोई टोकोर टोकोर या क्या नाम है उसका जो भी है, तो मैं घूम फिर के उसी जगह पे आया जहां पर मैं एंट्री किया था, उसी वाला केव के अंदर आया। एंट्री टाइम फर्स्ट टाइम में जब केव के अंदर आया था उसी केव के अंदर आया, तो इसलिए मैं फिर से घूम के आ गया। और अब मैं सीधा देखो एक रास्ता दिख रहा है तो मैं उधर ही जाऊंगा। इधर मैं देख लिया ये सारे लोग फाइट करने के लिए किसी के साथ फाइट कर रहे हैं, तो मैं इधर जाता हूँ। इधर कोई पोकेमोन हैगा क्या यहाँ पर? भाई ये सब सिंडिकेट वाले हैं। बाबा मैं ये तो सीधा मेरे ऊपर मशीन गन चलाना स्टार्ट कर दिया। अरे यहाँ पर रुकना खतरा है मेरा, तो सीधा निकल पड़ता है यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा देर के लिए रहूंगा तो मेरा पोकेमोन और मेरा दोनों का खेल खत्म हो जाएगा। फिर मैं इस केव के अंदर जब आया, मुझे यहाँ पर कोई एक साइनी पोकेमोन का आवाज सुनने के लिए मिल रहा था। कोई एक साइनी पोकेमोन यहाँ पर आसपास पे है जिसका आवाज मुझे मिल रहा है, और ये और कोई नहीं, ये एक साइनी टोको टोको है। यार इन लोगों को पकड़ना मतलब खुद का कबर खोदना, क्योंकि ये लोग आकर सीधा फूट जाता है और ये मेरे ऊपर ही अटैक कर रहा था। और ये ऊपर से एक साइनी पोकेमोन है, इसके पास और भी बहुत सारे अलग अलग अटैक भी रहेगा। यार यहाँ पर इस केव के अंदर कोई शांत टाइप का पोकेमोन रहता नहीं है क्या? जिधर ही देखो कोई ना कोई तो मारने के लिए आ ही रहा है। तो मैं इधर आना स्टार्ट किया और सामने मुझे दिख गया इस पोकेमोन का, इस केव का बॉस पोकेमोन, इसका नाम है कॉमिटो। इसके साथ तो मैं फाइट करता ही, इसको तो पकड़ूंगा ही, लेकिन मुझे पीछे की तरफ वो साइनी वाला टोको टोको भी चाहिए था, इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर रुक के इंतजार किया। यार क्या करूँ, मैं सोचा अच्छे से मैं जाऊँ या ना जाऊँ, क्योंकि वहाँ पर उन लोगों का टोको टोको का टीम तो एक अलग है और उसके साथ कुछ अलग पोकेमोन भी मेरे ऊपर अटैक कर रहा था। तो मैं इस बॉस को देख ही रहा था ये कैसा पोकेमोन है, क्या टाइप का पोकेमोन है। तो मुझे ये डार्क टाइप का पोकेमोन दिखा, तो मैं मेरा ड्रैगन को ठीक कर रहा था और पीछे से कहां से कब मुझे पता ही नहीं चला, एक टोको टोको आकर फूटना स्टार्ट कर दिया। यार मुझे पता ही नहीं चला ये कब एक टाइम लगा के कटा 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 करके आ रहा था मेरे पीछे फूटने के लिए। यार बाल बाल बच गया मैं। चलो वो जो साइनी पोकेमोन है उसको तो मैं पकड़ नहीं पाया, लेकिन इस बॉस को पकड़ता हूँ। मेरा जेट ड्रैगन को बाहर किया, इसके ऊपर दो चार गोली मारा और गोली मारने के साथ साथ मेरा जेट ड्रैगन इसके ऊपर अटैक करना भी स्टार्ट कर दिया था। क्या तगड़ा डैमेज दे रहा था और इन लोगों के ऊपर पूरा ही आग आग हो चुका था। मेरा जेट ड्रैगन भी इन लोगों से अच्छा फाइट कर रहा था और मेरा जेट ड्रैगन एक को ऐसा टक्कर मारा कि वो हवा में उड़ गया। यार <laughs> भाई ये और कोई नहीं था, ये बॉस पोकेमोन ही था। बॉस पोकेमोन को टक्कर मार के हवा में उड़ा दिया था। इन लोगों का टीम बहुत बड़ा था, तो मैं जेट ड्रैगन को मेरे पास ले लिया और ये लोग मेरे ऊपर कैसे टेलीपोर्ट होकर अटैक कर रहा था। इन लोगों का बॉस पोकेमोन के ऊपर मैं एक कैप्चर बॉल फेंका और क्या किस्मत मेरा एक ही कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। मेरा किस्मत कितना साथ दे रहा था यार, लेकिन इसका बहुत सारे बच्चा था, तो इसलिए मेरा जेट ड्रैगन को मैंने फिर से बाहर कर दिया। इन लोगों को पकड़ने की कोई जरूरत नहीं है, जो पकड़ना था उसको मैंने पकड़ लिया, जो इस लोगों का बॉस था उसको मैंने पकड़ लिया और इन बच्चे लोगों को मारने के लिए मेरा जेट ड्रैगन को छोड़ दिया और मेरा जेट ड्रैगन बहुत खुशी खुशी इन लोगों को बहुत आराम से मार भी दिया। यार इन लोगों के ऊपर अच्छा खासा पावर रहता है, ये लोग टेलीपोर्ट होकर क्या क्या शॉट मार रहा था कुछ समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन तगड़ा डैमेज दे रहा था ये लोग मुझे। चलो इस केव का बॉस को मारने के बाद अब मैं बन चुका हूँ इस केव का बॉस, इस लावा केव का बॉस मैं बन चुका हूँ। अब इस जगह का किंग मैं हूँ। तो इस बॉस को मारने के बाद इस जगह पे और कोई नहीं था, इसलिए मैं थोड़ा बहुत दादागिरी दिखा दिया और दादागिरी दिखाने के बाद फिर मैं इस केव से बाहर जाने के लिए निकल पड़ा। तो सामने दो चेस्ट था, इन चेस्ट को ओपन किया तो इस जगह से कोई डायमंड और कुछ ड्रैगन फल मिल गया और एक बुक मिल गया। तो इसको लेने के बाद मैं इस केव से बाहर चला गया। तो इस केव से बाहर जाने के बाद इन सारे आयरन के पीछे एक चेस्ट था, तो मैं इस चेस्ट को लेने के लिए आ गया और इस चेस्ट को भी मैंने ओपन कर दिया। और इस क्रेट से मुझे मिल गया दो गीगा स्पीयर और सात सौ फूटी कॉइन। तो इस चेस्ट को लूटने के बाद मैं सीधा निकल पड़ा फास्ट टेबल की तरफ। फास्ट टेबल के पास मैं सीधा चला गया, बहुत फास्ट बहुत जल्दी मैं फास्ट टेबल के पास चला गया और फास्ट टेबल के मदद से सीधा रेगिस्तान के ऊपर मैंने जंप किया। इस फास्ट टेबल से मैं सीधा मेरा रेगिस्तान के अंदर चला गया। मेरा रेगिस्तान नहीं, गेम का रेगिस्तान, उस रेगिस्तान के अंदर मैं चला गया और उसके अंदर भी उस जगह पे भी बहुत सारे केव है। तो उन केव के अंदर जाने के लिए, उन केव के अंदर कुछ अलग अलग पोकेमोन को पकड़ने के लिए मैं सीधा रेगिस्तान के अंदर आ गया। फिर थोड़ा सा सामने की तरफ गया, थोड़ा सा सामने की तरफ जाने के बाद ही थोड़ी दूर के अंदर मुझे और एक केव देखने के लिए मिल गया। तो और क्या, इस केव के अंदर भी जाने के लिए मैं इस केव के पास चला गया। इस केव के पास मैं जब गया तब मुझे पता चला इस केव के अंदर एक 38 लेवल का बॉस है। तो चला गया इस केव के अंदर मैं उस केव के अंदर उस जो बॉस है उस बॉस के साथ फाइट करने के लिए। तो केव के अंदर जब गया तब सबसे जो अच्छा केव है, सबसे अच्छा नजारा वाला जो केव है, मुझे लगा ये रेगिस्तान वाला केव है। कसम से मैं अब तक जितने भी केव के अंदर गया हूँ सबसे नेक्स्ट लेवल वाला केव मुझे लगा ये वाला, क्योंकि इसका नजारा कितना क्यूट, कितना मजेदार नजारा है इस केव के अंदर। तो इस केव का नजारा देखते देखते मैं अंदर की तरफ जाना स्टार्ट किया और थोड़ा सा अंदर की तरफ जाने के बाद ही मुझे यहाँ पर एक शेर टाइप का, कुत्ता टाइप का एक पोकेमोन देखने के लिए मिला, जिसका नाम था ब्लेज आउट not. ये फायर टाइप और डार्क टाइप का पोकेमोन था। तो और क्या, इसके साथ फाइट करने के लिए मैं मेरा जेडू को बाहर कर दिया, क्योंकि ये एक डार्क टाइप का पोकेमोन है। और तभी मैं जेट ड्रैगन को मेरे पास भी ले लिया, क्योंकि मेरा बंदूक का गोली इसके ऊपर अच्छा खासा डैमेज लग रहा था। मेरा जेट ड्रैगन इसके ऊपर अटैक कर देता पूरा मर ही जाता, इसलिए मैं थोड़ा बहुत डैमेज करने के बाद इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका, हाइपर स्फीयर फेंका। और मेरा क्या किस्मत है, एक ही कैप्चर बॉल के अंदर ये आ भी गया। क्या यार, मेरे बंदूक के अंदर कोई मैजिक आ चुका है क्या? और मैं तो इसको पकड़ा, तो इन दोनों का क्या हुआ है, दो चिंचुलोटा का। भाई चिंचुलोटा का मतलब क्या है मुझे पता नहीं, लेकिन मैं बोल दिया। सच्ची में यार उन लोगों को क्या हुआ, उन लोगों को तो मैंने कुछ किया ही नहीं, फिर भी वो लोग मुझे मारने के लिए आ रहा था। तो वो दो था, इसलिए उन लोगों से फाइट नहीं किया। फाइट करता तो उन लोगों का हालत खराब कर देता। तो मैं और थोड़ा सा केव के अंदर आया और तभी यहाँ पर कुछ हरामी लोग भी मुझे देखने के लिए मिल गया, जिन लोगों से मैं पंगा नहीं लिया। थोड़ा सा साइड पे गया तो मुझे यहाँ पर दो दो घोड़ा देखने के लिए मिला ब्लू ब्लू कलर का। और तभी इन लोग भी मारने के लिए मुझे आ रहा था। मैं जेट ड्रैगन को बाहर कर दिया था और ये पीछे से ये लोग मेरे ऊपर इतने सारे आग मारा कि मेरा शील्ड तो आधा टूट ही गया और उसके साथ साथ मेरे ऊपर पूरा ही आग आग हो चुका था। तो वहां पर बहुत सारे लोग मिलकर मेरा जेट ड्रैगन को मार रहा था, इसलिए मेरे पास मैं जेट ड्रैगन को ले लिया और थोड़ा सा केव के अंदर आने के बाद पानी में डुबकी मार लिया और मेरा जितने भी आग था वो बुझ गया था। मैं जेट ड्रैगन को वहां से ले लिया क्योंकि वहां पर दो दो पोकेमोन मेरा जेट ड्रैगन को मार रहा था, उसके साथ साथ सिंडिकेट वाले भी आग से उन लोगों के ऊपर अटैक कर रहा था, इसलिए मैं मेरा जेडू को मेरे पास ले लिया क्योंकि फालतू में मर जाने से अच्छा मैं जेट ड्रैगन को ले ही लेता हूँ। तो थोड़ा सा सामने की तरफ आने के बाद मुझे यहाँ पर और भी कुछ अलग सा जगह देखने के लिए मिला और यहाँ पर वो सारे चिलचुलोटा पोकेमोन भी था। तो इन लोगों के ऊपर बंदूक से गोली मारना स्टार्ट कर दिया। उस बार तो मैं मार नहीं पाया था, थोड़ा सा डैमेज किया इन लोगों को। अच्छा खासा डैमेज करने के बाद ना मैं एक कैप्चर बॉल भी फेंका इन लोगों के ऊपर। और ये लोग छोटा है लेकिन इन लोगों के पास बहुत बड़ा धमाका है यार, बहुत अच्छा खासा आग मारा मेरे ऊपर। तो मैं एक के ऊपर कैप्चर बॉल फेंका था और क्या किस्मत है, एक को मैं कैप्चर भी कर लिया था और एक मेरे ऊपर बहुत अच्छा खासा अटैक कर रहा था, इसलिए मैं मेरा जेट ड्रैगन को इसके साथ फाइट करने के लिए बाहर कर दिया। लेकिन नहीं, मेरा जेट ड्रैगन को इसके साथ फाइट ही नहीं करना है, वो सिर्फ देखेगा मैं मार खा रहा हूँ। फिर क्या हुआ मुझे पता नहीं, मेरा जेट ड्रैगन उसके ऊपर ड्रैगन शॉट मारना स्टार्ट कर दिया और उसका हालत पूरा ही खत्म कर दिया। मैं सोचा उसको भी कैप्चर करूंगा यार, उसको पूरा ही मार दिया। तो इसको मारने के बाद इस केव को और थोड़ा सा अच्छे से घूम के देखा, बाहर जाने का कोई जगह है क्या नहीं, लेकिन इस केव के अंदर एक ही रास्ता था, उस जगह से आ सकता हूँ और उस जगह से बाहर जा सकता हूँ। तो यहाँ पर सामने कुछ क्रेट था, उस क्रेट को मैंने अनलॉक किया। उस क्रेट को ओपन करने के बाद मैं फिर से उस रास्ते से बाहर चला गया। तो बाहर जाते जाते मेरा शैडो बुक की मैं बाहर कर लिया, क्योंकि शैडो बुक के पीठ पे चढ़ के जाऊंगा तो बहुत जल्दी जा सकता हूँ, इसलिए मैं मेरा शैडो बुक को बाहर किया और उसका पीठ पे मैं चढ़ गया। उसके पीठ पे चढ़ के बहुत जल्द मैं बाहर जाना स्टार्ट कर दिया। और थोड़ा सा बाहर जाने के बाद यहाँ पर मुझे इंसेनरन करके कोई पोकेमोन मुझे देखने के लिए मिला और वो लोग मुझे देखने के साथ साथ मारने के लिए आ गया और उसके साथ साथ ये सिंडिकेट वाले भी मेरे ऊपर अटैक कर रहा। तो मैं जल्दी से इस केव से बाहर जाना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि यहाँ पर पोकेमोन भी मार रहा था, उसके साथ साथ हरामी लोग भी मार रहा था और इधर भी हरामी लोग था। जिधर जाऊँ इस केव के अंदर ये आग वाले हरामी लोग तो रहता ही। तो इन लोगों से बच के मैं बहुत जल्द बहुत स्पीड से भागा, क्योंकि इन लोगों के पास और ज्यादा देर के लिए रहूंगा तो ये लोग मुझे पूरा जला के मारेगा, जिंदा जला के मारेगा। इसलिए मैं जल्दी से बहुत तेजी से भागा। मुझे पता नहीं मैं किधर जा रहा था, लेकिन मैं भाग रहा था, बहुत जल्दी जल्दी भाग रहा था इधर से। तो इधर वो वाला पोकेमोन भी था, तो जल्दी जल्दी मैं इस केव के अंदर ही घुस गया और मुझे पता चला मैं इस केव के अंदर ऑलरेडी एक बार आ चुका हूँ, इसलिए मैं फिर से घूम के उधर ही बाहर जाना स्टार्ट किया और उससे पहले वो लोग केव के सामने खड़ा था मुझे मारने के लिए। इस जगह पे बहुत गलत सीन हो गया था, वो सिंडिकेट वाले आग से मार रहा था, पोकेमोन वाले भी हमको नोच रहा था। इस जगह पे मेरा शैडोबिक बहुत तगड़ा मार खाया था, तो मैं शैडोबिक को छोड़ के थोड़ा सा दूर आ गया। फिर मेरे शैडोबिक को मेरे पास ले लिया। लेने के बाद इस साइड पे एक केव था, तो इसके अंदर जाना स्टार्ट किया, क्योंकि उधर मैं जाऊंगा तो कंफर्म मैं मर जाऊंगा, उसके साथ साथ मेरा जो पोकेमोन रहेगा शैडोबिक उसका भी खेल खत्म हो जाएगा। तो इसलिए मैं सामने की तरफ इस केव के अंदर जाना स्टार्ट किया और इधर आने के बाद मुझे सेम वो वाला कुत्ता, वो वाला शेर वाला पोकेमोन देखने के लिए मिला। और इस बार मैं इसको कुछ भी नहीं किया था, फिर भी ये मेरे ऊपर लावा अटैक वगैरह कर रहा था। तो मैं थोड़ा सा दूर पे गया। दूर पे जाने के बाद मेरा जेट ड्रैगन को मैं बाहर कर दिया इसके साथ फाइट करने के लिए। तो मेरा जेट ड्रैगन उसके साथ फाइट कर रहा था और मैं थोड़ा सा घूम के देख रहा था साइड पे कोई रास्ता है क्या नहीं। तो थोड़ा सा सामने जाने के बाद मुझे पता चला मैं वो एंट्री गेट के अंदर ही आ चुका हूँ जहां से मैं अंदर आया था। मैं अभी तक उस बॉस को ढूंढ नहीं पाया। तो मेरा जेट ड्रैगन उसके साथ फाइट कर रहा था, मेरा जेट ड्रैगन को मेरे पास ले लिया। लेने के बाद मैं थोड़ा सा सामने की तरफ गया तो मुझे पता चला जो शेर वाला पोकेमोन था उसको मार के भीगी बिल्ली बना दिया। तो मैं इस केव का फिर से उस रास्ते के अंदर जाना स्टार्ट किया और अंदर की तरफ जाना स्टार्ट किया। और थोड़ा सा अंदर के अंदर जाने के बाद मुझे इस जगह पे और एक अलग सा केव, अलग से रास्ता देखने के लिए मिला। तो मैं इस रास्ते से जब गया तब मुझे पता चला हाँ इस जगह पे मैं नहीं आया, ये जगह नया जगह था। तो ये जो रास्ता था अंदर की तरफ जा रहा था, तो मैं सीधा चलना स्टार्ट किया, इसके अंदर तरफ जाना स्टार्ट किया। तो मुझे थोड़ा सा अंदर जाने के बाद मुझे यहाँ पर एक खुला जगह मिला, थोड़ा सा खुला जगह देखने के लिए मिला। तो दूर पे एक वो वाला पोकेमोन भी था, शेर जैसा पोकेमोन, पता नहीं वो वहां पर क्या कर रहा था पूंछ हिला हिला के। लेकिन ये जो जगह था, ये जो नजारा था, सच्ची में ये जगह भी बहुत मस्त था, बहुत खतरनाक दिख रहा था ये वाला जगह भी। तो मुझे पता नहीं ये शेर यहाँ पर क्या कर रहा था तो मुझे थोड़ा सा सामने की तरफ मैं जब भी गया तब मुझे अटैक करने की जरूरत नहीं हुआ इस शेर के ऊपर, वो खुद ही मेरे ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया। तो और क्या, मैं मेरा जेट ड्रैगन को बाहर कर दिया इसके साथ फाइट करने के लिए, और ये पोकेमोन तो मेरे ऊपर लावा अटैक कर दिया था। और उसके साथ साथ मेरा जेट ड्रैगन इसके ऊपर बहुत तगड़ा डैमेज किया था और इसका हेल्थ बहुत अच्छा खासा कम हो चुका था। तो इसलिए मैं इसके ऊपर एक हाइपर स्पेयर फेंक दिया और ये मेरे ऊपर डार्क टाइप का अटैक किया था। मेरा सील तो पूरा टूट ही चुका था, तो ये थोड़ा सा दूर जा रहा था। मैं फिर से इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और इस बार सेवेंटी फोर परसेंट रेट दिखाया। और मेरा क्या किस्मत मेरा साथ दिया यार, दूसरे बार ही ये मेरे कैप्चर पे आ गया, ये कैप्चर हो गया। वाह क्या किस्मत है। तो इसको कैप्चर करने के बाद थोड़ा सा सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया, तो यहाँ पर मुझे और कुछ अलग से जगह देखने के लिए मिला। तो मेरा शैडोवी को बाहर किया, इसका पीठ पे चढ़ के मैं थोड़ा सा सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया। ये कुछ अलग सा जगह था, कुछ हवेली जैसा था, तो इसको स्किप करके मैं थोड़ा सा सामने की तरफ गया। और सामने की तरफ जाने के बाद यहाँ पर जो बॉस है, जिस बॉस के लिए मैं घूम रहा था इतना देर से, उस बॉस को मुझे देखने के लिए मिल गया है। और ये बॉस और कोई नहीं है, ये एक गॉकफिक निंगनेक्स करके कोई एक पोकेमोन था, मछली जैसा पोकेमोन था, फायर टाइप का पोकेमोन था। इसके साथ फाइट करने के लिए एक वाटर टाइप का पोकेमोन की जरूरत था। तो अभी तो मेरे पास वाटर टाइप का पोकेमोन नहीं था, तो मैं थोड़ा सा सोचा किसके साथ फाइट लगाऊं इसका। तो मैं थोड़ा सा सोचने के बाद देखा इसके साथ फाइट तो अनुबेस कर सकता है, इसलिए मैं मेरा अनुबेस को भेज दिया इसके साथ फाइट करने के लिए। लेकिन मेरा अनुबेस को तो इसके साथ फाइट नहीं करना है, वो मेरा बच्चा है ना, मेरे तरफ आ रहा था भाग। तो मैं जब उसके ऊपर गोली मारा उस बॉस के ऊपर, तब मेरा अनुबेस यहाँ से सीधा एक जंप मारा, तो उसका जितने भी बच्चे था छोटा छोटा, उन बच्चे लोगों का खेल खत्म कर दिया एक ही शॉट के अंदर। और ये बॉस तो मुझे मारने पे पड़ा था। और मेरा अनुबेस सच्ची में एक एक बार पे क्या तगड़ा डैमेज दे रहा था, 420 करके डैमेज दे रहा था। और ये बॉस का हेल्थ ज्यादा नहीं था, 2700 ऐसा कुछ हेल्थ था। और मेरा अनुबेस इसका अटैक से डॉज भी बहुत अच्छा खासा कर रहा था। और मेरा अनुबेस का इसका अटैक, ये मेरा अनुबेस का अटैक सह नहीं पा रहा था, 500 600 करके डैमेज दे रहा था एक एक पार्ट पे, बहुत तगड़ा फाइट कर रहा था इसके साथ ही। फिर मेरा अनुबेस उसके ऊपर एक तगड़ा अटैक किया 300 का, और मैं तुरंत मेरे अनुबेस को मेरे पास ले लिया, क्योंकि अब इसका हेल्थ 800 तक हो चुका है। अब मैं इसको थोड़ा बहुत गन से एमओ के गन से मारूंगा, गन से मारने के बाद इसका हेल्थ थोड़ा सा कम करूंगा और करने के बाद इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंकूंगा। तो इसको थोड़ा बहुत मैं डैमेज किया गन से, गन से डैमेज करने के बाद मैं इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका और वो कैप्चर रेट दिखाया 31 का। मैं सोचा इस कैप्चर बॉल के अंदर आ जाएगा, बट इस कैप्चर बॉल के अंदर ये आया नहीं, बाहर आ गया। और ये मुझे मारने का बहुत कोशिश किया, मिलकर मैं सिर्फ उसे एक दो एक दो करके गोली मार के थोड़ा थोड़ा करके उसका हेल्थ कम कर रहा था। तो इसका हेल्थ जब अच्छा खासा कम हो चुका था, तब मैं इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका और लकीली दूसरे कैप्चर बॉल के अंदर ये मेरे कैप्चर पे आ गए, कैप्चर हो गया। क्या किस्मत था यार, क्या किस्मत साथ दिया मेरा। तो इसको पकड़ने के बाद सीधा निकल पड़ा बाहर जाने के रास्ते की तरफ। तो मैं थोड़ा सा सामने की तरफ गया और इधर मुझे दो चेस्ट देखने के लिए मिल गया। तो ये दो चेस्ट को मैं जाकर ओपन किया और इस दो चेस्ट को ओपन करने के बाद एक डायमंड और एक टी शर्ट मिला और मिलने के बाद और एक चेस्ट था उसको ओपन किया। ओपन करने के बाद सीधा मैं बाहर जाने के लिए निकल पड़ा। मैं बाहर जाने के बाद देखा अभी भी दिन है, अभी रात होने पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मैं अभी भी और एक केव को घूम के आ सकता हूँ और एक केव के अंदर से जाकर आ सकता हूँ। तो मैं निकल पड़ा और एक केव के तलाश पे, मैं और एक केव ढूंढने के लिए निकल पड़ा। मैं और एक केव के अंदर जाने के लिए घूमना स्टार्ट किया ये राजस्थान को। तो फाइनली बहुत देर तक ढूंढने के बाद मुझे और एक केव मिल गया था और इस केव के अंदर भी 38 लेवल का एक बॉस था। तो इस बॉस के साथ फाइट करने के लिए, इस बॉस को पकड़ने के लिए केव के अंदर मैं घुस गया। और सच्ची में ये जो केव है, ये जो रेगिस्तान का जो केव है, ये सारे केव का नजारा बहुत मस्त था। तो इस केव के अंदर घुसने के साथ साथ मैं देखा इन इधर तो सिंडिकेट वालों का बहुत तगड़ा फाइट चल रहा है, किसी मासूम सा एक पोकेमोन को मार रहा था, लेकिन ये हरामी पोकेमोन मासूम सा नहीं है, मुझे मारने के लिए आ रहा था। मैं इन लोगों के ऊपर दया दिखा रहा था और ये लोग मुझे मारने के लिए आ रहा था। तो इन लोगों से ज्यादा फालतू में टाइम वेस्ट ना करके मैं सीधा निकल पड़ा केव के अंदर की तरफ। मैं केव को और भी अंदर से देखने के लिए निकल पड़ा, थोड़ा सा सामने की तरफ गया, केव के रास्ते पे अंदर घुसना स्टार्ट किया और ये केव उस केव से बहुत अलग था। मैं जब बहुत ढूंढने के बाद ही ये हवेली जैसा जगह देखने के लिए मिला था, बट अभी मैं इस केव के अंदर घुसने के साथ साथ ही मुझे ये हवेली वाला जगह देखने के लिए मिल गया। तो मुझे समझ में आ गया इस केव के अंदर बॉस को भी ढूंढने पे मुझे टाइम लग जाएगा, क्योंकि सारे सारे के सारे केव अलग अलग होता है, अलग अलग जगह पे बॉस रहता है, अलग अलग जगह पे बॉस का जगह होता है। तो मैं मेरा शैडोबिक को बाहर किया और उसके पीठ पे चढ़ने के बाद मैं थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया, केव के अंदर जाने का स्टार्ट किया। मुझे जाना है यार, मुझे बॉस को पकड़ना है। तो थोड़ा सा केव के अंदर आने के बाद मुझे इधर हरामी सिंडिकेट वाले मुझे मारना स्टार्ट कर रहा था। तो मैं थोड़ा सीधा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। तो इस जगह पे गोल सा एक डंजन जैसा बना था, तो इस जगह पे एक चेस्ट था, उस चेस्ट को मैंने ओपन किया। चेस्ट को ओपन करने के बाद कुछ कॉइन्स वगैरह मिला, कुछ पास बॉल वगैरह मिला, सोल्ट वगैरह मिला। मिलने के बाद ये सिंडिकेट वाले आ रहा था, तो मैं थोड़ा सा वेट किया। वेट करने के बाद ये लोग थोड़ा सा अंदर जब आ गया तब मैं इन लोगों के ऊपर से जंप करके बाहर चला गया। तो मुझे साइड पे और एक रास्ता देखने के लिए मिला कैब के अंदर जाने का। तो इस रास्ते के अंदर मैं जाना स्टार्ट किया और ये जगह तो थोड़ा सा लंबा सा था, मुझे लग रहा है ये रास्ता थोड़ा सा लंबा होगा और इस जगह पे मुझे बॉस मिलेगा। तो थोड़ा सा सामने की तरफ जाने के बाद मुझे इधर दो दो रास्ता देखने के लिए मिला। तो एक रास्ते के अंदर मैं जब गया तो मुझे इधर वो वाला जगह ही देखने के लिए मिला जो एंट्री पे मैं घुसा था। तो इसलिए मैं इस जगह को देखने के बाद पीछे की तरफ जाना स्टार्ट किया। पीछे की तरफ जो दूसरा रास्ता था उस रास्ते पे जाना स्टार्ट किया। तो थोड़ा सा जाने के बाद मुझे यहाँ पर बॉस देखने के लिए मिल गया। वाह, बहुत जल्द मैं बॉस को ढूंढ लिया। और ये जो बॉस था, इस बॉस का नाम था फेंगलो और इस बॉस को मैं जानता हूँ यार, इसका एक बॉस था 23 लेवल का, उसको मैं पकड़ा था, मेरे बेस के कुछ ही दूर पे रहता था ये। लेकिन ये बॉस तो 36 लेवल का है। केप के अंदर जाने से पहले दिखा रहा था 34 8 लेवल का, लेकिन यहाँ पर 36 लेवल का दिखा रहा है। और मेरा शैडो भी इसके ऊपर तगड़ा एक शॉट मार दिया और तगड़ा शॉट इतना जोर से मारा कि इसका हेल्थ पूरा ही खत्म कर दिया एक बार पे एक शॉट के अंदर। और ये तो मेरे ऊपर अटैक कर रहा था, इसका हेल्थ एकदम 100 तक कर दिया था। तो मैं इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका, हाइपर स्पायर फेंका, 47 का रेट दिखाया। और मेरा क्या किस्मत है यार, यार क्या मेरा किस्मत खुल चुका है यार। एक ही कैप्चर बॉल के अंदर मैं इसको कैप्चर कर लिया, एक ही बॉल के अंदर एक ही कैप्चर बॉल मेरा वेस्ट हुआ इसको पकड़ने के लिए, और एक ही कैप्चर बॉल के अंदर ये मेरे कैप्चर पे आ भी गया यार। क्या यार सच में मैं समझ में नहीं आ रहा ये क्या हो रहा है मेरे साथ। तो मैं थोड़ा सा बाहर जाने के लिए निकल पड़ा। तो इधर भी दो चेस्ट मिल गया, मैं इस चेस्ट को ओपन किया, कुछ डायमंड वगैरह मिला और एक चेस्ट था उसको ओपन किया। ओपन करने के बाद मैं बाहर जाने के लिए निकल पड़ा। तो जब मैं बाहर गया तो मुझे देखा अब रात होना स्टार्ट हो चुका है, अब अच्छा खासा रात होना स्टार्ट हो चुका है। मुझे पता था मैं घर जाते जाते अच्छा खासा रात हो जाएगा, इसलिए मेरा शैडोबिक को बाहर किया। बाहर करने के बाद उसका पीठ पे चढ़ के मैं सीधा फास्ट टेबल की तरफ चलना स्टार्ट किया, क्योंकि अब मुझे घर जाना है, रात होना स्टार्ट हो रहा है, रात पर जाकर सोना भी पड़ेगा। तो रास्ते पे जाते जाते मुझे कुछ चेस्ट वगैरह मिल गया, उस चेस्ट को भी मैं ओपन कर लिया। चेस्ट को ओपन करने के बाद सीधा फास्ट गोली के जैसा मैं फास्ट हवा के जैसा स्पीड पे चला गया फास्ट टेबल के पास, और फास्ट टेबल से सीधा जंप किया मेरे घर पे, मेरा बेस के अंदर। सीधा मैं मेरा घर पे मेरा बेस के अंदर आ गया। तो बेस के अंदर आने के बाद और कोई काम ना करके सीधा मैं मेरे रूम की तरफ, मेरे घर की तरफ चलना स्टार्ट किया। मैं मेरा सीधा रूम की तरफ चलना स्टार्ट किया क्योंकि अब रात होना स्टार्ट हो चुका है। अब मैं जाकर सबसे पहले सोकर सुबह कर लूंगा। तो मैं मेरा बेड पे आकर जल्दी से पहले सो गया और सोकर सुबह कर लिया। गुड मॉर्निंग गाइस। तो सुबह कर लिया और सुबह करने के बाद आज होगा धमाका। तो सुबह उठने के साथ साथ मैं कुछ नेल बना लिया और बनाने के बाद मेरे पास एक सेलर था, उस सेलर को बाहर किया और बाहर करने के बाद उस सेलर के पास ही मैं मेरा जितने भी नेल था उसको बेच डाला और उसके पास से बहुत सारे कॉइन ले लिया। मैं कॉइन लेने के बाद मैं थोड़ा सा मेरे घर से थोड़ा सा दूर पे आया इस जगह को घूम के देखने के लिए। तो यहाँ पर मुझे एक चेस्ट मिल गया, तो इस चेस्ट को मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद मेरे नजर पे पड़ा यहाँ पर सिंडिकेट वालों ने एक बेस के अंदर, उन लोगों के खुद के बेस के अंदर एक क्यूट सा पोकेमोन को कैद करके रखा है। तो मैं और क्या आ गया इन लोगों को मारने के लिए। तो मेरा शैडोबिक को छोड़ दिया और मेरा शैडोबिक उसका सबसे ताकतवर पावर उन लोगों के ऊपर दे दिया। तो उन लोगों को हालत खराब कर दिया, सब लोगों को एक शॉट के अंदर खत्म करके रख दिया। फिर इन बदमाश लोगों को मारने के बाद इस जेल के सामने मैं आया और जेल के सामने आने के बाद इस क्यूट सा पोकेमोन को मैंने छुड़ा दिया और इसको छुड़ाने के बाद ये कितना खुश हो गया, ये इतना खुश हो गया कि खुश पे मेरे हो गया, ये मेरा पोकेमोन हो गया। तो मैं इसको छुड़ा दिया और छुड़ाने के बाद थोड़ा सा सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया। तो ये ब्रिज कुछ अलग सा नया सा देखने के लिए मिला। मैं इतने दिन से गेम खेल रहा हूँ, मैं इस ब्रिज के ऊपर एक बार भी नहीं आया। ये फर्स्ट टाइम मैं इस ब्रिज के ऊपर आ रहा हूँ। मैं दूर से देखा हूँ इस ब्रिज को, बट इतना करीब से, इतना ऊपर से, इसके ऊपर कभी चला नहीं। ये फर्स्ट टाइम मैं इस ब्रिज को देख रहा हूँ। यार बहुत मस्त लग रहा है इस जगह से। फिर उस ब्रिज से मैं सीधा आ गया इस डेजर्ट की तरफ। तो इस जगह पे कुछ सेलर था, तो इन लोगों के पास आने के बाद मैं थोड़ा बहुत जो कॉइन मैंने लिया था उस कॉइन से थोड़ा सा गन का एमो ले लिया। उस कॉइन को इसलिए तो मैंने लिया जिससे मैं बहुत सारे गन का एमो ले सकता हूँ। तो यहाँ से मैं इन लोगों से बहुत सारे गन का एमो खरीद लिया। दोनों गन का ही, शॉर्ट गन और लॉन्ग गन का, दोनों ही गन का मैं कुछ एमो खरीद लिया इन लोगों से। जितना पैसा था उन पैसे में से जितना सा एमो हो सकता है उन सारे एमो को मैंने खरीद लिया। फिर इसी डेजर्ट के अंदर एक केप देखने के लिए मिला था, तो उस केप के अंदर आ गया था और उस केप के अंदर आने के बाद मैं सीधा इस बॉस के अंदर आ गया, इस बॉस के साथ फाइट करने के लिए। और इस बॉस के पास आने के बाद ये जो बॉस था ये और कोई नहीं, ये एक पागल बॉस था, पागल एक नंबर का ये है। ये 36 लेवल का था। तो इसके साथ फाइट करने के लिए मैं मेरा जेट ड्रैगन को भेज दिया और मेरा जेट ड्रैगन आने के साथ साथ उसके ऊपर ऐसा एक अटैक किया, उससे वो उसका एक बार पे एक ही अटैक पे उसका आधा हेल्थ, मतलब पूरा हेल्थ खत्म ही हो चुका है, सिर्फ 200 हेल्थ था। तो मेरा जेट ड्रैगन को तुरंत मेरे पास ले लिया क्योंकि इसको मुझे कैप्चर करना था। तो इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका तो वो इस कैप्चर बॉल से बाहर आ गया। तो इसका बहुत सारा बच्चा था, वो बच्चे लोग मुझे बहुत ज्यादा परेशान कर रहा था। उसका बच्चे लोग कुछ ज्यादा ही अटैक कर रहा था मेरे ऊपर और वो बॉस तो पूरा ही आग आग सा हो चुका था और थोड़ा सा हेल्थ था। मैं एक कैप्चर बॉल फेंकता तो वो कैप्चर हो जाता और मैं तुरंत उसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंक दिया और उस लोगों ने मेरे ऊपर बहुत सारे अटैक कर रहा था। फिर भी ये बाहर आने का नाम ही ले रहा था, कैप्चर पे नहीं हो रहा था ये। फिर मैं उसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका, ये कैप्चर बॉल थोड़ा सा टाइम दिखाया, मैं सोचा आ जाएगा, बट इस कैप्चर बॉल से भी ये बाहर आ गया। मैं फिर से इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंक दिया, 47 का कैप्चर रेट दिखा रहा था, फिर भी नहीं आया। तो मैं फिर से इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका, कैप्चर वेस्ट हो गया। मैं फिर से और एक कैप्चर बॉल फेंका और कैप्चर बॉल टूट गया था क्योंकि मैं नॉर्मल से कैप्चर बॉल फेंका था। तो फिर मैं और एक कैप्चर बॉल फेंका इसके ऊपर, इस बार 49 का एड रेट दिखा रहा था। मैं सोचा इस बार आ जाएगा, बट इस बार भी नहीं आया। लेकिन ये बच्चे लोग इतना परेशान कर रहा था मुझे, मेरा पीछे पीछे भाग रहा था। मैं इन लोगों को मारने पे कोई भी तुला पड़ा नहीं था, मैं सिर्फ बॉस को पकड़ने के लिए था। तो मैं बॉस को पकड़ने के लिए फिर से एक कैप्चर बॉल फेंका, 49 का कैप्चर रेट दिखाया और लकीली इस कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। कितना सारे कैप्चर बॉल में वेस्ट किया इन लोगों के पीछे। तो ये बॉस जब भी कैप्चर हो गया तभी मैं मेरा जेट ड्रैगन को भेज दिया इन लोगों को मारने के लिए। और मेरा जेट ड्रैगन पूरा घूम फिर के कैसे ऐसे ऐसे घूम फिर के ऐसा मोमेंट दिखा रहा था ना, मैं क्या ये बोलूं, लगता था ये कोई जेट ड्रैगन नहीं है, कोई रॉकेट है। तो इस लोग ये थोड़ा सा मतलब घुमा फिरा के थोड़ा सा घुमा उन लोगों को थोड़ा सा पागल बनाया। पागल बनाने के बाद उसका जो ड्रैगन शॉट था वो ड्रैगन शॉट से इन लोगों को मारना शुरू कर दिया। एक एक करके सबको मारना शुरू कर दिया। वो सबसे पहले एक को मारा, फिर उसका जो और एक अटैक था वो भी ड्रैगन अटैक था, वो भी ड्रैगन अटैक मारा और इन लोगों को मार के इन लोगों का कीमा बना दिया। और लास्ट पे एक ही जिंदा बचा था तो इसको भी एक ही शॉट के अंदर मार दिया और उसके साथ साथ मेरा 50 लेवल कंप्लीट हो गया। भाई मैं इतना खुश, भाई मैं इतना खुश, मैं क्या ही बता सकता हूँ। मैं डांस करना शुरू कर दिया था। मैं इन लोगों को मारने के लिए खुश नहीं हूँ, मेरा 50 लेवल कंप्लीट हो गया इसलिए मैं इतना ज्यादा खुश हूँ, क्योंकि मैं मेरा अब जेट ड्रैगन का सैडल बना सकता हूँ, मेरा रॉकेट लॉन्चर बना सकता हूँ, जिससे मैं टावर का बॉस को मारूंगा, उन दोनों भाई को मारूंगा। तो मेरा फाइनली 50 लेवल कंप्लीट हो गया। यस यस यस। अब मैं सबसे पहले सीधा घर जाने के बाद जेट ड्रैगन का सैडल बनाऊंगा, रॉकेट लॉन्चर बनाऊंगा। उस केव से बाहर आने के साथ साथ पास पे जो फास्ट टेबल था उस फास्ट टेबल की मदद से सीधा मैं मेरे घर पे आ गया। घर पे आने के बाद मैं मेरा इन्वेंट्री को ओपन कर दिया, मतलब टेक्नोलॉजी ओपन कर दिया। और उस जगह पे आने के बाद मेरे पास तो टेक्नोलॉजी पॉइंट बहुत सारा था, 36 टेक्नोलॉजी पॉइंट था। अब सबसे पहले मैं जेट ड्रैगन का सैडल को ओपन किया। जेट ड्रैगन के अंदर पावर बहुत अच्छा खासा है, मुझे बहुत सारे लेदर चाहिए और भी बहुत सारे चीज है। ये सारे के सारे चीज तो मैं कलेक्ट करके लेकर आ जाऊंगा। उसके पहले मैं रॉकेट लॉन्चर और रॉकेट लॉन्चर के एमओ को भी अनलॉक कर लेता हूँ। रॉकेट लॉन्चर और रॉकेट लॉन्चर एमओ को अनलॉक कर लिया। अब मैं निकल पड़ा जेट ड्रैगन का सैडल बनाने के लिए क्या क्या चीज की जरूरत होगा वो सारे के सारे चीज मैं लेने के लिए निकल पड़ा। तो मैं सारे सारे चीज बहुत ज्यादा ढूंढा, बहुत देर तक, बहुत एक एक घंटा खेला मैं। एक घंटा खेलने के बाद जितने भी सारे चीज की जरूरत था जेट ड्रैगन का सैडल बनाने के लिए वो सारे के सारे सामान मैंने लेकर आ गया। सारे के सारे सामान तो मेरे घर पे नहीं था, तो मैं सारे पोकेमोन वगैरह, हाथी वगैरह मर के उसका जो सैडल का जितने भी सारे चीज की जरूरत था, लेदर वगैरह, वो सारे मैं कलेक्ट किया। और कलेक्ट करने के बाद आ गया मैं जेट ड्रैगन का सैडल बनाने के लिए। तो जेट ड्रैगन का सैडल बनाने के लिए जो जो चीज की जरूरत है वो सारे के सारे चीज मैं चुन चुन के ढूंढ ढूंढ के लेकर आया। सबसे पहले मुझे जेट ड्रैगन का सैडल ही बनाना था। तो जेट ड्रैगन का सैडल बनाने के लिए सैडल टेबल के अंदर आया और आने के बाद जेट ड्रैगन का सैडल में बनाने के लिए दे दिया। यार मेरा आवाज सुन के आप लोग समझ पा रहे हो मैं कितना खुश हूँ। तो जेट ड्रैगन का सैडल को मैं बनाने के लिए दे दिया और मेरे साथ काम करने के लिए मैं मेरा अनुवेश को दे दिया। और अनुवेश था इसलिए इतना जल्दी मैं इसको कार्व कर पाया, नहीं तो और कोई रहता या फिर मैं अकेला करता तो 10 से 12 मिनट या फिर 20 मिनट तो लग ही जाता। और अनुवेश था मेरे साथ इसलिए बहुत जल्द मैं सैडल को बना पाया, बहुत फास्ट बन। अनुवेश के हाथ के अंदर तो जादू है यार, जादू है। तो सैडल बना के कंप्लीट कर लिया और अनुवेश को मेरे पास ले लिया और सैडल को मैंने क्लेम भी कर लिया। सैडल को मैं उठा लिया और जो सैडल है वो जेट ड्रैगन के पीठ पे लग चुका है। तो मैं थोड़ा सा खुला जगह पे जाने के बाद जेट ड्रैगन को बाहर किया और बाहर करने के बाद जेट ड्रैगन के पीठ पे जब मैं चढ़ा, यार जेट ड्रैगन कितना फास्ट है, कितना फास्ट है यार। इससे फास्ट वाला पोकेमोन ये palworld की दुनिया के अंदर नहीं है यार। कितना कितना फास्ट है। गैंग गैंग टिडी हट जाओ सामने से, हट जाओ, गाड़ी जा रहा है, हट जाओ यार, टी टी टी। तो थोड़ी देर के लिए जेट ड्रैगन के साथ थोड़ा बहुत मजा किया और मजा करने के बाद रात हो चुका था तो रात पे सो गया और सोकर सुबह कर लिया। फिर सुबह करने के बाद मैं टेक्नोलॉजी पॉइंट पे गया, जाने के बाद इस टेबल को मैंने अनलॉक कर लिया क्योंकि मुझे रॉकेट लॉन्चर बनाने के लिए इस टेबल की जरूरत होगा। मैं इस टेबल से रॉकेट लॉन्चर को बना सकता हूँ, इसलिए मैं इस टेबल को अनलॉक कर लिया। और जितने भी जितने भी सामान की जरूरत था रॉकेट लॉन्चर बनाने के लिए, तो रॉकेट लॉन्चर बनाने के जितने भी सामान की जरूरत था वो सारे के सारे सामान मैं ढूंढ ढूंढ के लेकर आ गया। फिर इस टेबल को लगाने के लिए मैं जगह ढूंढते रहा, मेरा घर पे कोई जगह ही नहीं है मैं किस जगह पे इस टेबल को लगाऊं। तो मैं बहुत सारे जगह देखा लेकिन मुझे इस टेबल को रखने का कोई एक जगह नहीं मिला। तो इस जगह पे जो एक टेबल था तो इस टेबल को तोड़ के मैं इस टेबल को लगा दिया, जिससे मैं इस टेबल से ही उस टेबल का सारे काम कर सकता हूँ। तो इसलिए मैं उस टेबल को तोड़ के इस टेबल को लगा दिया और इस टेबल को कंप्लीटली बना दिया। और बनाने के बाद मैं मेरा रॉकेट लॉन्चर को भी क्रिएट कर लिया। मेरे अनुबेस को मैंने बाहर किया और अनुबेस के मदद से इसको फटाफट मैंने रॉकेट लॉन्चर को बना लिया। हाँ थोड़ा सा टाइम लगा बट अनुबेस था मेरे साथ, इसलिए बहुत जल्द मैं इसको क्रिएट कर पाया। तो अनुबेस को लेकर मैं इस रॉकेट लॉन्चर को बना लिया। रॉकेट लॉन्चर को बनाने के बाद कुछ एमोज भी बना लिया इस रॉकेट लॉन्चर के लिए। तो अब मैं रेडी था, पूरा रेडी था रॉकेट लॉन्चर वगैरह बना के, उसका एमओ भी बना के मैं पूरा तैयार था अब फाइट करने के लिए उन दोनों भाई के साथ और वो जो दो टावर का बॉस है उन दो टावर की बॉस के साथ मैं पूरा तैयार था। मैं पूरा तगड़ा हो चुका हूँ अब उन लोगों को मारने के लिए। तो और क्या, मैं मेरा खुद को और भी तगड़ा सा रेडी कर लिया। मेरा जितने भी आर्मर वगैरह था वो सारे को थोड़ा सा रिपेयरिंग कर लिया और करने के बाद मैं निकल पड़ा उन टावर के बॉस को मारने के लिए। और मेरा टीम के अंदर तीन तीन जर्मन टाइट था, मेरा जेट ड्रैगन था और मेरे साथ एक पक्षी था जो जो मुझको उड़ा के इधर और उधर लेकर जा सकता है। तो मेरा इस टीम को लेकर मैं निकल पड़ा डेजर्ट की तरफ। मैं डेजर्ट की तरफ निकल पड़ा उसके साथ फाइट करने के लिए, वो फायर टाइप का पक्षी के साथ फाइट करने के लिए। उसको सबसे पहले मारूंगा, फिर जाऊंगा शैडो बीक के पास, उसके बाद जाऊंगा उन दोनों भाई को मारने के लिए। तो मैं आ चुका हूँ डेजर्ट के अंदर। अब मैं सीधा चलना स्टार्ट किया उसके टावर की तरफ। तो सीधा जाकर उसके टावर के अंदर घुस गया और उसका जो ट्रेलर था उसको भी स्किप कर लिया। ऑलरेडी मैं उसका ट्रेलर देख चुका हूँ और उसके साथ साथ उसके ऊपर मैंने एक रॉकेट लॉन्चर भी मार दिया। अब उसको पता चलेगा क्या किसके साथ वो पंगा लिया है। अब जो उसके साथ फाइट कर रहे हैं वो कुछ तगड़ा कुछ पावरफुल होकर आया है। तो सबसे पहले मैं मेरा जेट ड्रैगन को भेजा इसके साथ फाइट करने के लिए। मैं सोचा रहा मेरा जेट ड्रैगन इसको अच्छा खासा मारेगा। हाँ मेरा जेट ड्रैगन इसको मार रहा था लेकिन उतना भी अच्छा नहीं। मेरा जेट ड्रैगन इससे कुछ ज्यादा ही मार खा रहा था लेकिन उतना अच्छा मार नहीं खा रहा था। इसलिए मैं मेरा जेट ड्रैगन को मेरे पास ले लिया। मेरे पास लेने के बाद मैंने एक जर्मन टाइट को भेजा उसके साथ फाइट करने के लिए कि वो एक वाटर टाइप का पोकेमोन है और उसको ये तगड़ा अच्छा खासा डैमेज दे सकते हैं। और जर्मन टाइट सच्ची में इसको बहुत तगड़ा अच्छा खासा डैमेज देना स्टार्ट कर दिया। इसके साथ मेरा जो बैटल चल रहा था वो दस मिनट का बैटल था और ऑलरेडी मैं एक मिनट खा चुका था और एक मिनट के अंदर मैं सिर्फ ग्यारह हजार के आसपास हेल्थ कम कर पाया था। मैं इससे ज्यादा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या होगा इसके साथ। तो इसके साथ मेरा जो फाइट है वो तगड़ा बहुत देर तक चला। मैं बहुत लंबा टाइम तक इसके साथ फाइट किया। हाँ इसके साथ जो फाइट है बहुत तगड़ा, मैं बहुत सारे इसके ऊपर रॉकेट लॉन्चर मारा। हाँ मेरे first time rocket launcher use कर रहा था इसलिए बहुत सारे रॉकेट लॉन्चर का जो एमओ था, रॉकेट लॉन्चर का जो अटैक था मिस भी हो रहा था, लेकिन मैं उसको अच्छा खासा डैमेज भी दे रहा था। रॉकेट लॉन्चर की मदद से मैं उसका हेल्थ बहुत अच्छा खासा कम कर रहा था और मेरा जो जर्मन टाइट था वो उसको बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। मेरा रॉकेट लॉन्चर पे जो डैमेज दे रहा था वो अच्छा खासा सेम टू सेम ऐसा ही डैमेज दे रहा था। मेरा रॉकेट लॉन्चर एक एक बार पे 2000 3000 करके डैमेज दे रहा था और उसका बहुत सारे अटैक मेरे ऊपर लगा। मेरा शील्ड अच्छा था इसलिए मुझे बहुत बार बचा लिया गया। तो इसके साथ मेरा जो फाइट था फाइव मिनट तक जब हो गया तब मेरे अंदर एक पावर, मेरे अंदर एक जोश आ गया कि हाँ मैं इसको हरा सकता हूँ, क्योंकि मैं पांच मिनट के अंदर इसका बहुत हेल्थ कम कर चुका था और सिर्फ इसका 55,000 हेल्थ ही कम करना था। तो मुझे तो पता था कि इसको मैं हरा सकता हूँ। मैं सोचूं तो मैं चाहूँ तो इसको रॉकेट लॉन्चर से मार सकता हूँ, लेकिन नहीं नहीं नहीं, टाइम से नहीं खेलना, इसलिए मैं मेरा रॉकेट लॉन्चर भी मार रहा था। उसके साथ साथ मेरा पोकेमोन, मेरा जर्मन टाइट भी उसको अच्छा खासा मार रहा था। बहुत तगड़ा फाइट चल रहा था इसके साथ मेरा और बहुत लंबा टाइम तक फाइट चला। जो 10 मिनट का फाइट था वो 10 मिनट का फाइट करने नहीं दिया मैंने। उस 10 मिनट का फाइट को मैंने 9 मिनट के अंदर ही खत्म कर दिया। एक मिनट मेरे हाथ पूरा ही था और 2 मिनट के अंदर में इसको 6000 हेल्थ कम करना था। मैं चाहूँ तो इसको सिर्फ रॉकेट लॉन्चर, दो रॉकेट लॉन्चर इसका हेड पे मार दूंगा तो इसका खेल खत्म हो जाएगा, लेकिन मैं रॉकेट लॉन्चर से नहीं मारा, मेरा जर्मन टाइट को भेजा उसको मारने के लिए। लेकिन तब मैं देखा मेरा टाइम अच्छा खासा जा रहा है, लेकिन मेरा जर्मन टाइट उसको अच्छा खासा ही मार रहा था। मैं देखा टाइम तो अच्छा खासा गुजर रहा है, एक मिनट पे आ चुका है टाइम, तो इसलिए मैं फिर से मेरा रॉकेट लॉन्चर को बाहर कर लिया, क्योंकि क्या जरूरत है यार, थोड़ा सा टाइम के लिए भी हार सकता हूँ, इसलिए मैं मेरा रॉकेट लॉन्चर को बाहर किया और रिलोड किया। रिलोड करने के बाद मैं सोचा उसको मारूंगा, बट मारने की जरूरत नहीं पड़ा क्योंकि मेरा जर्मन टाइट उसको अच्छा खासा मार दिया। फिर मैं लास्ट पे और एक मिनट के लिए उसको देखता रहा और देखा मेरा जर्मन टाइट उसको खुद को चार्ज किया और चार्ज करने के बाद उसका एक वाटर खतरनाक अटैक उसके ऊपर जब एक वाटर खतरनाक अटैक कर दिया तो उसका खेल खत्म हो गया। <laughs> यस यार, जीत गया मैं, फाइनली जीत गया। कितने बार मारने के बाद फाइनली इस बॉस को मारा
और बॉस फास्ट किल दिखा दिया।
मैं तो इतना ज्यादा खुश हो गया था कि मैं खुशी के मारे डांस करना स्टार्ट कर दिया था। फिर थोड़ी देर बाद मुझे इस टावर की टॉप पे बाहर कर दिया और इस फास्ट टेबल को मैंने अनलॉक कर लिया और अब रात होना भी अच्छा खासा स्टार्ट हो चुका था। तो मैं इसी फास्ट टेबल की मदद से सीधा मैं मेरे घर पे लॉन्च हुआ, मैं मेरे घर पे जंप किया, सीधा मेरा घर पे गया और घर पे जाने के बाद पहले मैं सो गया, सोकर सुबह कर लिया। फिर आज सुबह मैं शैडोबिक के साथ फाइट करने से पहले मैं सबसे पहले गया जेट ड्रैगन के पास, क्योंकि जेट ड्रैगन को फिर से मुझे पकड़ना था। मैं जो दो जेट ड्रैगन को लेकर शैडोबिक के साथ फाइट कर सकता हूँ, क्योंकि शैडोबिक का हेल्थ कुछ ज्यादा ही अच्छा खासा है और दो जेट ड्रैगन मिलकर उसको अच्छा खासा मार सकता है। और मेरे पास और भी बहुत सारे ड्रैगन टाइप का पोकेमोन है, बट जेट ड्रैगन को पकड़ के लेकर आऊंगा तो और भी अच्छा खासा पावर मिलेगा मुझे। तो इसलिए मैं सीधा चला गया था जेट ड्रैगन के साथ फाइट करने के लिए। मैं आप लोगों को जेट ड्रैगन का फाइट ज्यादा देर के लिए नहीं दिखाया, सिर्फ मैं जेट ड्रैगन को कैप्चर करने के टाइम सिर्फ कैप्चर करने का जिससे मैं आप लोगों को दिखाया। तो जेट ड्रैगन के साथ मैं फाइट किया, फाइट करने के बाद जेट ड्रैगन को पकड़ लिया और जेट ड्रैगन को पकड़ के लेकर आने के बाद सीधा मेरा घर पे आया और घर पे आने के बाद मैं दो दो जेट ड्रैगन को लेकर रेडी हो गया। और भी बहुत अलग सा ड्रैगन टाइप का पोकेमोन लिया था, बट जो दो जेट ड्रैगन था वही सिर्फ सबसे पावरफुल था, वही सिर्फ शैडोबिक को अच्छा खासा मार सकता है। तो मेरा टीम को मैं तैयार कर लिया। तो मेरा टीम को तैयार करने के बाद मैं फास्ट टेबल के पास गया और फास्ट टेबल से मैं सीधा लॉन्च किया शैडोबिक के टावर के पास। शैडोबिक के टावर के पास मैं सीधा लॉन्च किया और शैडोबिक के टावर के अंदर जाने के लिए घुस गया। अब मैं शैडोबिक के साथ फाइट करूंगा, शैडोबिक को मारूंगा, शैडोबिक को मार सकूं या ना सकूं, मैं शैडोबिक के साथ फाइट करने के बाद मैं सीधा चले जाऊंगा उन दो भाई के साथ फाइट करने के लिए। और जैसे मैं फाइट कर रहा हूँ, जैसे मैं शैडोबिक को लॉन्चर मार रहा हूँ और।
और अब जो लॉन्चर का मेरा एम है कुछ ज्यादा ही प्रो जैसा हो चुका है। अब मैं शैडोबिक के ऊपर ज्यादातर लॉन्चर का एमओ लगा पा रहा था, लेकिन इससे पहले जब मैं फाइट कर रहा था तब मेरा रॉकेट लॉन्चर का कुछ ज्यादा ही एम, कुछ ज्यादा ही एमओ बाहर ही जा रहा था। लेकिन इस बार मैं कुछ ज्यादा ही रॉकेट लॉन्चर का एमओ सही से शैडोबिक के ऊपर लगा पा रहा था। मेरा एम जहां पर मैं लगा रहा था उस जगह पे अच्छा खासा लग रहा था और शैडोबिक तो मुझे तगड़ा मार रहा था। और शैडोबिक का जैसा हेल्थ है वैसे शैडोबिक उतना अच्छा डैमेज मेरा लॉन्चर से नहीं खा रहा है। शैडोबिक सिर्फ कुछ ज्यादा ही हाई डैमेज है तो वो 2000 का खा रहा है, लेकिन इससे ज्यादा नहीं खा रहा है। इससे पहले जिसके साथ मैं फाइट कर रहा था उसके ऊपर तो 3000 तक हेल्थ का डैमेज लग रहा था, लेकिन शैडोबिक के 2 लाख हेल्थ है, उसके ऊपर कम से कम 4000 का एक एक शॉट तो लगना चाहिए, लेकिन वो भी नहीं लग रहा। तो मेरा जेट ड्रैगन के साथ शैडोबिक का फाइट चल रहा था। मैं मेरा जेट ड्रैगन को बहुत सारे शैडोबिक के अटैक से बचा भी रहा था और शैडोबिक का बहुत सारे नए नए अटैक भी आ रहा था। उस अटैक से मैं शैडोबिक से मेरा जेट ड्रैगन को बचा रहा था। उसके बीच बीच पे मैं लॉन्चर से बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। इसके साथ जैसा फाइट चल रहा था मैं तो सोच ही लिया था कि दस मिनट खत्म होने से पहले इसको तो मार ही दूंगा। तो इसके साथ बहुत तगड़ा फाइट चला, इसको बहुत सारे खतरनाक खतरनाक अटैक भी आया। उस अटैक से मैं बचने का कोशिश किया, लेकिन मेरा शील्ड मुझे सच्ची में बचाया। मेरा शील्ड तो पूरा ही टूट गया था। तो शैडोबिक के साथ मेरा जो दस मिनट का बैटल था वो बैटल तो बहुत तगड़ा चला, बहुत लंबा टाइम तक चला, बहुत खतरनाक चला। तो ये फाइट दस मिनट का जो फाइट है, फाइट करते करते जब ये फाइट पांच मिनट पे गया तब मैं उसका हेल्थ कम करके एक लाख चौबीस हजार पे लेकर आ गया था। तब मुझे थोड़ा सा महसूस हुआ कि ऐसा महसूस भी हुआ कि मैं इसको हरा नहीं सकता, और ये भी महसूस हुआ कि मैं इसको हरा सकता हूँ पांच मिनट के अंदर और एक लाख चौबीस हजार हेल्थ तो मैं कम कर सकता ही हूँ। तो पांच मिनट के लिए मैं उसके ऊपर बहुत सारे लॉन्चर के एमओ मारा, मेरा जेट ड्रैगन को चेंज किया, मेरा और एक जेट ड्रैगन को भेजा, मेरा जेट ड्रैगन को बहुत तगड़ा उसके साथ फाइट करने के लिए बोला। मैं मेरा बहुत सारे लॉन्चर के एमओ उसके ऊपर मारा, मारते मारते इसका हेल्थ में बहुत अच्छा खासा कमी कर ही दिया था। अभी भी इसका एक लाख सत्रह हजार हेल्थ था। तो मेरा जेट ड्रैगन बहुत ज्यादा मूवमेंट दिखाया, बहुत सारे मूवमेंट दिखाने के बाद उसका बहुत सारे ड्रैगन अटैक और भी जितने भी जितने भी उसका अटैक था वो सारे के सारे अटैक किया। और ये शैडोबिक मुझे मारने की बहुत कोशिश किया, बट मैं उसका अटैक से बच गया और मेरा शैडोबिक को भी लेकर आता तो बहुत अच्छा होता। मेरा शैडोबिक भी इसके साथ अच्छा खासा फाइट करता, लेकिन मेरा जेट ड्रैगन भी बहुत तगड़ा फाइट कर रहा है इसके साथ। तो इसके साथ मैं जब फाइट कर रहा था, मैं इसके साथ फाइट करते करते हार नहीं माना, मैं इसके ऊपर लॉन्चर मारना रुका नहीं, मैं इसके ऊपर बहुत सारे लॉन्चर मारा, लॉन्चर मिस भी हुआ। मेरा जेट ड्रैगन इसके साथ बहुत अच्छा खासा फाइट कर रहा था, लेकिन मेरा जेट ड्रैगन चार्ज होने पे कुछ ज्यादा ही टाइम ले रहा था और मैं तो इसके ऊपर रॉकेट लॉन्चर मारना रुक नहीं रहा था, मैं रॉकेट लॉन्चर मारते रह रहा था। और इसका तगड़ा तगड़ा अटैक से मैं मेरा पोकेमोन को मतलब मेरा जेट ड्रैगन को बचा भी रहा था और बहुत सारे अटैक मेरा जेट ड्रैगन किया। मैं इसके ऊपर बहुत सारे लॉन्चर की एमओ मारा, मैं कम से कम फिफ्टी एमओ तो बनाकर लेकर ही आया था। बहुत सारे एमओ में इसके ऊपर मारा, लेकिन इसका हेल्थ ना उतना जल्दी कम नहीं हो रहा, लेकिन कम हो रहा है उतना जल्दी कम नहीं हो रहा। मैं इसके ऊपर लॉन्चर मारना बंद नहीं किया और इसके ये तो मेरे ऊपर बहुत सारे अलग अलग अटैक किया, क्या क्या ना अटैक कर रहा था। मेरा शील्ड मुझे बहुत अच्छा खासा बचा रहा था। मुझे तो ये बहुत अच्छे से पता था कि ये मुझे नहीं मार सकता। मैं इसके साथ फाइट करने के टाइम, इसके साथ जो बैटल कर रहा हूँ, ये बैटल करने के टाइम मेरा टाइम खत्म हो जाएगा तो मैं मर जाऊंगा, लेकिन ये शैडोबिक मुझे मार नहीं सकता, मुझे ये बहुत अच्छे से पता था। और इसके साथ मैं फाइट ऐसे भी कर रहा था और जितने बार मैं इसके साथ फाइट करने के लिए आ रहा हूँ ये मुझे एक बार भी मार नहीं पाया। इसका बहुत सारे अटैक मेरे ऊपर लगा, लेकिन ये मुझे मार नहीं पाया। इसका टाइम खत्म होने से वजह से मैं मर गया। और बहुत सारे ऐसा अटैक था, मैं मरते मरते बच्चा इसका बहुत पावरफुल पावरफुल अटैक मेरे ऊपर आया था, लेकिन मेरा जेट ड्रैगन इसके साथ बहुत फाइट कर रहा था। मेरा जेट ड्रैगन के ऊपर भी बहुत अच्छा खासा मार रहा था, लेकिन एक ही मेरा जेट ड्रैगन भी उसको बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। तो इस शैडो के साथ मेरा फाइट करते करते फाइट करते करते मेरे पास ऐसा क्या एक अटैक आ गया, उस अटैक वो मेरे ऊपर लग गया, तो वो अटैक से मेरे ऊपर पूरा ही आग आग हो गया और मुझे बहुत ज्यादा हीट लगना स्टार्ट हो गया। एक ऊपर से उसका डैमेज लगा था और ऊपर से वो मुझे मार रहा है और मेरे ऊपर आग लग चुका है। उस आग का डैमेज और इस शैडो बीक का अटैक से भी बचने का डैमेज मुझे करना पड़ रहा था। मैं बहुत अच्छा खासा बच रहा था, लेकिन थोड़ी देर बाद ये जो आग था वो ये बंद हो गया था और मेरा हीट लगना भी बंद हो गया था। फिर मेरा हेल्थ जो है वो थोड़ा थोड़ा करके रिकवर होना स्टार्ट हो चुका था और ये फाइट दो मिनट के अंदर आ भी चुका था। और इस दो मिनट के अंदर इसके साथ फाइट करके, इसके साथ जैसे भी करके और दो मिनट के अंदर सेवेंटी सिक्स थाउजेंड हेल्थ इसका कम करना था, तभी मैं इसके साथ मैं फाइट जीत सकता हूँ, इसका बैटल में जीत सकता हूँ। और ऐसा बहुत सारे अटैक मेरे ऊपर शैडो भी किया और वो अटैक मेरा जो जेट ड्रैगन है वो उसका खुद के ऊपर ले रहा था। मुझे बहुत सारे अटैक से मेरा जेट ड्रैगन बचा भी रहा था। सच्ची में जेट ड्रैगन thank you यार। तो इसके साथ फाइट करते करते फाइट करते करते ये जो फाइट था एक मिनट पे जब गया तब मुझे और एक मिनट के अंदर फिफ्टी टू थाउजेंड हेल्थ उसका कम करना था। अब मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था क्या होगा यार, मैं इसका हेल्थ कम कर सकता हूँ क्या नहीं। मुझे अब थोड़ा सा डर लगना स्टार्ट हो चुका था कि मैं अब इसको हरा नहीं सकता, ऐसा लग रहा था। बट मैं हार नहीं माना। इसके ऊपर मैं एक मिनट के अंदर बहुत सारे लॉन्चर मारा, मेरा जेट ड्रैगन को छोड़ दिया इसको मारने के लिए, मेरा जेट ड्रैगन इसको बहुत तगड़ा मारा। तो फाइट करते करते जब ये फाइट ट्वेंटी सेकेंड पे आ गया तब मैं हार मान गया। तब मुझे लग गया हाँ कि अब मैं इसके साथ और फाइट नहीं कर सकता, क्योंकि ट्वेंटी सेकेंड के अंदर मुझे थर्टी फाइव थाउजेंड हेल्थ उसका कम करना था और ऊपर से इसका ऐसा ऐसा अटैक आया, उस अटैक से मेरा हेल्थ आधा कम हो चुका था। मैं उसका अटैक से बच रहा था, मेरा लॉन्चर को रिलोड करना पड़ रहा था। और ये जेट ड्रैगन है, सॉरी ये जो शैडो बीक है, अब जब टाइम खत्म होकर आया है, उसका हेल्थ जब कम होकर आया है, अब सिर्फ ये मेरे ऊपर ही अटैक कर रहा था। इसका बहुत सारे अटैक से बचना पड़ रहा था और ऊपर से और एक सेकेंड टाइम खत्म हो गया, मेरा खेल खत्म हो गया, मैं हार गया। अभी भी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड उसका हेल्थ कम करना था और सिर्फ एक मिनट मुझे मिल जाता तो मैं ये जो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड हेल्थ था वो हेल्थ भी मैं कम कर सकता था, लेकिन और एक मिनट तो नहीं मिलेगा ना। ऐसा बड़ा ऐसा खतरनाक बॉस, इसका हेल्थ इतना ज्यादा है, इसके साथ फाइट का जो टाइम है वो थोड़ा सा लंबा टाइम देना चाहिए था। दस मिनट के अंदर कैसे यार, फिर भी मैं दस मिनट के अंदर ट्वेंटी नाइन थाउजेंड हेल्थ उसका कर दिया था। चलो इसको तो हरा नहीं पाया, लेकिन वो जो दो भाई है डेजर्ट के अंदर, उन दो भाई को तो मारूंगा ही, पकड़ूंगा ही, उन लोगों को तो छोड़ूंगा नहीं। तो मैं फिर से आ गया मेरे घर के अंदर, मेरा सारे ड्रेस वगैरह लेकर आ गया, कुछ लॉन्चर के एमओ बना लिया और मेरा हीट वाला ड्रेस भी मैंने पहन लिया। और पहनने के बाद फास्ट, मतलब जो फास्ट टेबल सबसे करीब उन दोनों भाई के पास जो था, उस फास्ट टेबल पे मैं सीधा जंप किया और उस फास्ट टेबल से मेरा जेट ड्रैगन को बाहर किया। और जेट ड्रैगन को बाहर करने के बाद जेट ड्रैगन के पीठ पे चढ़कर सीधा गया और मेरा जेट ड्रैगन कितना फास्ट है, बहुत फास्ट में गया। तो मेरा जेट ड्रैगन के पीठ पे चढ़ के ज्यादा टाइम तो मुझे नहीं लगा इन दोनों भाई के पास जाने पे। तो यहाँ पर जब मैं आया तब देखा ये दो भाई यहाँ पर खड़ा था। तो मेरे सामने एक चेस्ट था, उस चेस्ट को मैंने ओपन किया। उस चेस्ट को ओपन करने के बाद मेरा जेट ड्रैगन का जो रॉकेट लॉन्चर है उस रॉकेट लॉन्चर को बाहर किया। बाहर करने के बाद इन दोनों भाई के ऊपर दो चार रॉकेट लॉन्चर मारना स्टार्ट किया <laughs> और इन दोनों के ऊपर जब रॉकेट लॉन्चर लग गया तब ये लोग तो पागल जैसा हो गया था और मेरा रॉकेट लॉन्चर का जो रॉकेट जब उन लोगों के ऊपर जाकर पड़ रहा था तब उन लोगों का दिमाग गोल गोल से घूम रहा था। फिर मेरा जेट ड्रैगन से मैं नीचे आ गया। नीचे आने के बाद मेरा जेट ड्रैगन को छोड़ दिया उन लोगों के साथ फाइट करने के लिए और मेरा जेट ड्रैगन उन लोगों से तगड़ा फाइट कर रहा था, लेकिन मेरा जेट ड्रैगन अटैक उन उतना भी अच्छा नहीं लग रहा था इन लोगों के ऊपर। और ये लोग जब मेरे ऊपर अटैक करने वाला था तभी मैं इन लोगों के ऊपर रॉकेट लॉन्चर मार रहा था, जिससे इन लोगों का दिमाग घूम जाए और ये लोग मेरे ऊपर अटैक ना कर पाए। और सच्ची में इन लोगों से लड़ाई करना बहुत मुश्किल बात है, इन लोगों को समझने का बहुत मुश्किल बात है, क्योंकि ये लोग दो भाई दो तरफ से अटैक करता है। मेरे पास रॉकेट लॉन्चर था, ये लोग जब भी मेरे पास आ रहा था तब मैं सिर्फ इन लोगों के ऊपर एक एक करके रॉकेट लॉन्चर मार रहा था, जिससे ये लोग मेरे पास आकर और अटैक ना कर पाए। फिर पैलेडियंस का ऐसा एक अटैक आया जिससे मेरा आधा हेल्थ कम हो गया। फिर फॉस्टिनियन ने उसको मारा और मैं उसके ऊपर एक रॉकेट लॉन्चर मारा और जो नेक्रोमोस था वो मेरे फॉस्टिनियन के बर्फ से पूरा गोल सा हो गया था और मेरा रॉकेट लॉन्चर लगने से वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ चला गया था और ऊपर से जाने के बाद जब नीचे पे आया, जमीन पे जब आया, उसके ऊपर इक्कीस हजार तक हेल्थ का डैमेज लगा और वो मेरा किल हो गया। मुझे दिखाया बॉस्ट फास्ट किल, जो नेक्रोमोस था वो मेरा किल हो गया था। अब सिर्फ मुझे पैलेडियस को मारना था। नेक्रोमोस भाई तेरे साथ क्या हो गया स्कैम, मैं तो तुझे पकड़ने के लिए आया था लेकिन क्या हो गया यार। और अब सिर्फ मुझे पैलेडियंस को मारना है, नहीं तो पकड़ना है। मैं तो पकड़ने का कोशिश करूंगा क्योंकि वो एक बॉस पोकेमोन है और ऊपर से आधा हेल्थ उसने मेरा कम करके रखा है और मेरा जो फर्स्ट है उसको बहुत तगड़ा मार रहा था और मैं उसके ऊपर एक रॉकेट लॉन्चर मारा और मेरा फर्स्ट भी उसके ऊपर मारा। फिर पैलेडियंस ने एक अटैक किया, मैं सोचा वो अटैक मेरे फर्स्ट के ऊपर मार रहा है, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला वो अटैक मेरे ऊपर आ रहा है। वो अटैक मेरे ऊपर आया और वो जो बर्फ का टुकड़ा था, वो बर्फ का जो धुआं था मेरे ऊपर लग गया और मैं मर गया।
<laughs> यार मैं मार दिया था यार, छी।
मैंने गोल कंप्लीट कर दिया था, लेकिन ये कैसे क्या हो गया यार, क्या किस्मत यार मेरा, क्या किस्मत साथ दिया मेरा, छी यार। फिर मेरा बेस के अंदर आने के बाद मैं रुका नहीं, मैं हार नहीं माना, मैं फिर से चला गया उन लोगों के पास, क्योंकि मैंने तो एक बॉस को मार दिया था और एक ही बॉस जिंदा था। मैं एक बॉस के साथ आराम से फाइट करके उसको मार के पकड़ सकता हूँ, मैं गोल कंप्लीट कर सकता हूँ। और ऊपर से मैं जब मैप ओपन करके देखा तब मैं देखा जो बॉस का वो होता है ना उसको राइट दिखा रहा था, मतलब मैं जो मिशन है, जो बॉस मारने का जो मिशन था उसको कंप्लीट कर लिया है। अब मैं सिर्फ जाकर उसका और एक भाई जिंदा है उसको मैं पकड़ लूंगा, हाँ उसका हेल्थ रिकवर हो जाएगा, लेकिन पकड़ तो लूंगा ना, फिर मैं और एक बॉस को पकड़ लूंगा, कोई बात नहीं है। तो मैं जल्दी से चला गया उन लोगों के पास, मेरे जेट ड्रैगन के पीठ पे चढ़ के उन लोगों को मारने के लिए, उसका और एक भाई को मार के पकड़ने के लिए। और ऊपर से रात भी हो रहा था, कोई बात नहीं, मैं रात के टाइम ही फाइट करूंगा। मेरा जितने भी सामान है वहां पर जल रहा है, मैं उन सारे सामान को उठाऊंगा, मेरे पास लॉन्चर वगैरह सारे एमओ वगैरह सब कुछ है, मैं सारे उठाऊंगा। लेकिन मैं जब यहाँ पर आया तब मुझे यहाँ पर मेरा सामान तो देखने के लिए मिल रहा था, बट यहाँ पर उस दोनों भाई में से जो एक भाई था पैलेडियंस, उसको मुझे देखने के लिए नहीं मिल रहा था। कोई कुछ नहीं था, मेरा सामान सिर्फ था यहाँ पर। वो जो भाई था उसका हेल्थ में आधा कम किया था, मुझे पता है उसका हेल्थ पूरा रिकवर हो जाएगा, बट वो जो पैलेडियंस है वो तो यहाँ पर रहना चाहिए ना, वो कहाँ गया? मैं उसको मारा नहीं था, वो मुझे मारा था। यार ये क्या हो गया, मैं उसको पकड़ लेता, लेकिन मेरा यहाँ पर मिशन दिखा रहा है कंप्लीट हो चुका है, मैं मार चुका हूँ ये दिखा रहा है, लेकिन मुझे यार ये कैसे क्या हो गया मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा यार। ये छी यार, ये।
गाइस उन लोगों के साथ मेरा जो फाइट चला, मेरे साथ जो फाइट हुआ, मैं तो आप लोगों को सब कुछ बहुत अच्छे से दिखाया, स्लो मोशन पे दिखाया, बट ये कैसा हुआ लास्ट पे, ये क्या हो गया मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ, कमेंट करना मत भूलना। यहाँ तक जो लोग देख रहे हो एक कमेंट तो कम से कम करना है दो भाई के लिए, ये क्या हुआ ये आप लोग बताना। हाँ मुझे पता है एक भाई मर गया था, लेकिन और एक भाई तो था ना। मैं उसके लिए फिर से यहाँ पर आया, मैं उसको पकड़ने के लिए, उसको मारने के लिए। मेरे पास कैप्चर बॉल भी था, लॉकेट लॉन्चर भी था, गन के अंदर एमओ भी था, मेरे पास सब कुछ था। आप लोग प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ ये क्या हुआ। और ऊपर से रात होना स्टार्ट हो चुका है, अब मैं घर पे जाता हूँ और आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना मत भूलना, कमेंट जल्दी से कमेंट करो।
ओ भाई साहब, ये पैलेडियंस और निक्रोमस दो भाई मिलके लग रहा है मेरे साथ ही घुमा के स्कैम कर लिया ये दो भाई मिलके। चलो और कुछ कर तो नहीं सकता ना, जो हो गया सो हो गया, वो तो और घूम के नहीं आएगा। और देखो घर पे मैं आ चुका हूँ, अब बहुत अच्छा खासा रात हो चुका है और यहाँ पर ज्यादा टाइम वेस्ट ना करके मैं सीधा जाकर सबसे पहले मैं मेरा रूम के अंदर सोने वाला हूँ, सोकर सुबह करूंगा। तो सबसे पहले मैं मेरा रूम के अंदर गया और जाने के बाद सबसे पहले सोकर और सुबह कर लिया। और सुबह करने के साथ साथ ये रात गुजारने के बाद ये जो दिन हो गया, हाँ ये सुबह करने के साथ साथ मेरा जो 700 डेज है वो कंप्लीट हो गया। पूरा 700 डे मैंने खेल के कंप्लीट कर लिया और ये सुबह होने के साथ साथ मेरा जो 700 डेज है वो कंप्लीट हो गया। और उसके साथ साथ मैं आप लोगों को टाटा भी दिखा रहा हूँ। तो आप लोगों को ये वाला पार्ट देख के कैसे लगा कमेंट करके अंदर जरूर बताना यार। और पैलेडियंस और निक्रोमोस के साथ क्या हुआ ये तो कमेंट करना मत भूलना, ये तो जरूरी कमेंट करना। और आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो ये कमेंट करके जरूर बताना, नेक्स्ट पार्ट चाहिए क्या नहीं। नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो आप लोग कमेंट करोगे तो मैं नेक्स्ट पार्ट के लिए काम करना स्टार्ट कर दूंगा। और एक जो टावर का बॉस है शैडो बीक, उसको भी मारूंगा नेक्स्ट पार्ट के अंदर, तो आप लोग कमेंट करना, वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और किसी एक दोस्त के साथ इस वीडियो को शेयर तो जरूर कर देना। तो मेरी यारो मजे करो, अच्छे रहो और खुशी से रहो। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर मेरी यारो, टाटा।